सबसे ज़बरदस्त इनफैक्ट राहु, शनि और मंगल तीनों की एक ज़बरदस्त रेमेडी है which is Hanuman Chalisa.
तीनों की। hmm.
और दूसरी बात, हनुमान जी से जब भी रेमेडी मतलब जब भी कोई पूजा करी तो कुछ मांगते रहिए। आपके कुंडली में अगर जुपिटर अच्छा नहीं है तो रेमेडीज़ आपको मिलेंगे ही नहीं।
तो शुरू करते हैं TARUN SHARMA SHOW और आज हमारे साथ हैं सौरभ झा। और आज हम जिन बातों के ऊपर, जिन टॉपिक्स के ऊपर हम लोग बात करने वाले हैं ना, वो आपकी बहुत सी प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा, क्योंकि हम लोग बहुत basic astrology के ऊपर बात करेंगे। कैसे आप देख सकते हो कि आप अपनी कुंडली में कौन सा ग्रह कहाँ पे है, वो अच्छा है बुरा है, सब चीज़ें आपको आज पता चल जाएंगी। तो शुरू करते हैं आज का पॉडकास्ट सौरभ के साथ। Saurabh, welcome to the Tarun Sharma show. कैसे हैं आप?
Thank thank you so much Tarun ji, आपसे बात करने का मौका मिल रहा है, मेरे लिए खुशी की बात है, तो मैं खुश हूँ।
अरे मेरे को बल्कि आप इतनी दूर से आए हमारे पास और आज जो आप बताने वाले हो उससे बहुत लोगों का भला होने वाला है, क्योंकि कई ऐसा होता है आजकल ना, क्या चल रहा है, लोग ना गलत बात बहुत बता देते हैं कि यार ये ऐसा रखा हुआ है, थोड़ा सा पैसा ज़्यादा कमाने के चक्कर में, तो उसमें थोड़ा लोगों का आज भला हो जाएगा।
तो जैसा आपने कहा, तो हम कोशिश करेंगे कि हम ग्रहों के बारे में ऐसी बातें करें जिससे कि अगर किसी को ज्योतिष नहीं भी आता है तो भी उसको ये समझ में आ जाए कि ये ग्रह मुझे अच्छा रिजल्ट दे रहा है या मुझे अच्छा रिजल्ट नहीं दे रहा है।
नहीं, हाँ सौरभ, बिल्कुल ना बेसिक से स्टार्ट करते हैं। आप मुझे एक तो ये बताओ कुंडली क्या होती है?
तो देखिए, जिस वक्त आपका जन्म होता है ना, उस वक्त का जो प्लानिटरी पोजीशन है उसको अगर एक मैप की तरह आप बनाएं, राइट, तो वो मैप को हम कुंडली बोलते हैं।
हाँ जी,
मतलब टिपिकली अपना जो भारत में जो ज्योतिष शास्त्र है उसके अंदर हम नौ ग्रहों को कंसिडर करते हैं। तो उन ग्रहों का पोजीशन जब आपका जन्म हुआ था जिस वक्त, राइट, जिस प्लेस में, जैसे मान लीजिए अगर आपका जन्म दिल्ली में ही हुआ, मान लीजिए for X Y Z reasons nineteen eighty में हुआ किसी का जन्म, तो उस दिन जिस दिन उस इंसान का जन्म हुआ वो ग्रहों का पोजीशन क्या था उसके हिसाब से आपकी कुंडली बनती है। टिपिकली लोग एक तो इसको मानते हैं कि यार ये सही भी है या नहीं है, राइट।
हाँ
तो एक बहुत सिंपल सा उसका मैं एग्जांपल दूंगा कि अगर जिसकी शादी नहीं हुई हो, राइट, या जो कभी रिलेशनशिप में नहीं रहा हो, वो जैसे ही एक रिलेशनशिप में जाता है तो आप उसको पूछिए कि तुम्हारे लाइफ में डिफरेंस आता है या नहीं आता है।
बिल्कुल आता है
या फिर जैसे मान लीजिए हम इस स्टूडियो में बैठे हैं, यहाँ पे काफ़ी जगह है, अगर इस स्टूडियो में सिर्फ कचरा हम भर दें, ठीक है, तो फिर आपको नहीं लगता कि आपका जो मानसिक स्थिति है उसके ऊपर भी थोड़ा क्योंकि फ़र्क पड़ता है।
जी, फ़र्क पड़ेगा, बिल्कुल।
अगर आपका बेड साफ है तो आप घर के अंदर जाएंगे तो अगर आप थक हार के आए तो आपको मन करता है कि मैं लेट जाऊँ उसके। ऑन द अदर हैंड अगर वो बेड गंदा हो तो भी उससे
इसका एक एग्जाम्पल और भी है, अगर आप समुद्र किनारे रहते हैं और आप बाहर निकलते हैं, बहुत अच्छा व्यू मिलता है, तो आपका मूड ठीक हो जाता है।
एग्जैक्टली,
अगर आपके घर के ठीक आगे कूड़ा घर है, वहाँ से निकलोगे तो आपका मूड ऑफ हो जाएगा।
क्योंकि आपने समुंदर का एग्जाम्पल दिया तो समंदर में जो टाइड्स आते हैं वो मून की ग्रेविटी के ऊपर डिपेंड करता है।
वो भी
तो इसी तरीके से अगर एक इंसान आपकी ज़िंदगी में आया तो आपकी ज़िंदगी में प्रभाव पड़ता है। आपने कूड़ा रखा है उससे प्रभाव पड़ता है। आप समुंदर देखने जाते हैं या पानी, इनफैक्ट आप स्विमिंग करने भी जाइए तो आपका मूड अच्छा हो जाता है।
हम्म।
तो अगर उन सब चीज़ों का प्रभाव पड़ता है तो वो उतना बड़ा ग्रह, मान लीजिए जुपिटर, सैटर्न, सूर्य, चंद्रमा, उनका सोचिए आपके लाइफ में क्या इंपैक्ट पड़ता हो।
हम्म।
सूर्य के आसपास ही जितने भी बाकी ग्रह हैं वो घूमते हैं, क्योंकि सूर्य के मतलब वो, वो पूरा खेल जो है ग्रेविटी का है, राइट।
हम्म।
और इनफैक्ट जो अलग प्लैनेट्स हैं उनका भी इसी तरीके से इंटरप्ले है आपस में। तो उसका इम्पैक्ट अगर वो एक दूसरे, वो जो ग्रह है एक दूसरे के ऊपर डाल रहे हैं तो हमारी ज़िंदगी के ऊपर भी उनका एक प्रभाव आता है।
जी।
अब वो प्रभाव क्या आता है, जो कई जन्मों से हम कर्म करते चले आ रहे हैं, वो प्लैनेट जो है उसी का इंफॉर्मेशन लेकर के आपकी कुंडली में बैठा हुआ है।
हम्म। अच्छा।
तो आपकी कुंडली के हिसाब से आपके सा-, साथ कुछ अच्छा हो रहा है या कुछ बुरा हो रहा है, it is all dependent upon कि आपके पिछले जन्म के कर्म क्या थे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और सिर्फ पिछले जन्म के कर्म ही नहीं, क्योंकि तब तो क्या था, मतलब पिछले जन्म में मेरे साथ जो हुआ था उसका कर्म, अ, मैं इस जन्म में भुगतता फिर मैं मर जाता।
हाँ। हाँ।
इस जन्म में भी जो मेरे कर्म है उसके हिसाब से आप या तो उसको ठीक कर रहे हैं या फिर बुरा कर रहे हैं।
अब अगले अच्छा, या तो आप पिछले वाले बराबर कर रहे हो, कर कट का, कार में बराबर कर रहे हो अपने।
हाँ, मतलब कि आपने किसी के साथ कुछ बुरा किया था, आपके साथ भी इस जन्म में बुरा हुआ, मान लीजिए, बहुत बेसिक सा एग्जाम्पल।
हम्म।
लेकिन इस जन्म में फिर से तो आपके पास भगवान ने एक मौका दिया है ना कि आप चीज़ों को ठीक कर सकते हो, और ताकि अगला ठीक हो या फिर इसी जन्म में कुछ ठीक हो जाओ।
ताकि अगला ठीक हो जाए,
कई बार आपने सुना होगा साढ़े साती is a very dreaded term right in astrology.
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ, हाँ, मेरी मेरी ख़त्म हुई है शायद दो तीन साल पहले।
लेकिन वो मेरी शुरू होने वाली, तो वो जो सात साढ़े सात साल का टाइम जाता है उसमें आपको रिजल्ट चाहे अच्छे मिले चाहे बुरे मिले, लेकिन आपका बहुत सारा कर्म कटता है उस टाइम।
अच्छा। अच्छा।
आप टिपिकली लोगों को देखते हो कि बहुत मेहनत करना पड़ेगा, कुछ लोग कुछ नया शुरू कर लेते हैं, कुछ शिखर पे पहुंच जाते हैं, बहुत लोग ऐसे होंगे जो बहुत टाइम से अच्छा करें, अचानक से लाइफ में डाउनफॉल आ जाता है।
हम्म। बिल्कुल।
तो वो आपके पिछले कर्म या तो आपको उसके हिसाब से अच्छा या बुरा रिजल्ट देते हैं।
मैंने सुना है साढ़े सती जब ख़त्म हो रही होती है तो लास्ट के टाइम में जाते जाते बहुत कुछ दे के जाती है।
ज़रूर नहीं, मतलब ऐसा नहीं है, बहुत लोगों को आपको उसी जब साढ़े साती शुरू होगी तो भी अच्छा कर देगी।
अच्छा।
जैसे अपने प्रधानमंत्री, मतलब वो
अच्छा, उनकी साढ़े सती शुरू हुई थी, देश की साढ़े सती शुरू हो गई थी।
उन्होंने मतलब काफ़ी तरक्की किया, मतलब पर्टिकुलरली अगर आप देखें राइट। उसी तरीके से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आपको एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे जिन्होंने अपने साढ़े साती में लाइफ में बहुत अच्छा किया है।
अच्छा, तो सौरभ मुझे एक बात बताओ, आपने ये सब कुछ तो बता दिया, मुझे एक बात बताओ, कुंडली क्या सिर्फ एक ही टाइप की होती है, लगन कुंडली जैसे जो मुझे मालूम है, या और टाइप की भी और अलग अलग प्रकार की कुंडलियाँ बनती हैं?
तो देखिए सर, जो वो लग्न कुंडली होती है वो लगभग दो घंटे के लिए वो चेंज नहीं होती।
हम्म।
Which means कि मान लीजिए जब आपका जन्म हुआ होगा, दो घंटे के आसपास जिसका भी जन्म हुआ होगा उसकी सेम लगन कुंडली होगी, बट ज़िंदगी तो सबकी अलग अलग है। तो सिर्फ अगर एक हम लगन कुंडली यूज़ करेंगे तो हमको सही प्रेडिक्शन जो है वो नहीं मिलेगा।
हाँ। नहीं मिलेगा।
तो इसीलिए जो ऋषियों ने है उन्होंने क्या किया कि इसके और भी फर्दर सब डिविजन्स किए। तो उसमें से सोलह ऐसे डिविजन्स हैं जिनको हम टिपिकली, मतलब डिविजन्स और भी हैं कई ज़्यादा हैं, लेकिन हम सोलह डिविजन्स ऐसे हैं जिसको यूज़ करते हैं, यानी कि डी वन से लेकर के डी सिक्सटी तक हम यूज़ करते हैं प्रेडिक्शन के लिए।
अच्छा।
लेकिन अगर भगवान का आशीर्वाद है आपके ऊपर तो वो डी वन यूज़ करके भी आप अच्छे प्रेडिक्शन दे सकते हैं।
उसका एग्जाम्पल ऐसे समझिए कि अगर आप किसी डॉक्टर के पास गए और वो अच्छा डॉक्टर है, भगवान की कृपा है उसके ऊपर, तो आपका अच्छा इलाज कर देगा। But on the other hand मान लीजिए कोई अच्छा डॉक्टर नहीं है तो शायद अच्छा, उतना अच्छा इलाज नहीं कर पाए।
हम्म। एस्ट्रोलॉजर की नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है।
नॉलेज और देखिए ये पूरा जो एस्ट्रोलॉजी का खेल है ना, ये एट्थ हाउस का सब्जेक्ट है और जब भी कोई एस्ट्रोलॉजर आपको प्रिडिक्शन देता है तो अपने अपना एक भाग्य यूज़ करके आपको दे रहा है।
अच्छा।
जैसे हम कहते हैं ना कि हमारे जो हमारे पिता का कर्म जो है हमारे साथ चलता है, हमारे एंसेस्टर्स का कर्म हमारे साथ चलता है, उसी तरीके से उसका भी अपना एक कर्म है। तो जैसे आप मान लीजिए किसी से अपने घर में पूजा करवाते हैं, तो अगर उस इंसान के कर्म अच्छे हैं तो पूजा का फल आपको मिलेगा, उसके कर्म ही अच्छे नहीं हैं तो पूजा का फल आपको कहाँ से मिलेगा।
हम्म।
उसी तरीके से अगर एस्ट्रोलॉजर उसके कर्म अच्छे हैं, वो अच्छा लाइफस्टाइल जी रहा है, तो फिर उसके माध्यम से जो है आपको कुछ भी अगर वो बोलेगा वो सही हो जाएगा।
हम्म हम्म हम्म।
इनफैक्ट कई बार आपने अपने लाइफ में देखा होगा कुछ लोग जिनको ज्योतिष नहीं भी आती, फिर भी रैंडमली अगर आपको कुछ बोल देंगे ना, सच हो जाता है।
कुछ बोल दे तो सच हो जाता है वो।
मतलब टिपिकली आप देखते होंगे कि घर में ऐसे बूढ़े बुजुर्ग होते हैं जिनको कहते हैं कि आशीर्वाद ले लो उनका।
हाँ हाँ। कई कई लोगों का तो सच हो जाता है, कई लोगों को काली ज़बान भी बोला जाता है, जो वो बोलते हैं वो मतलब जो गलत बोलते हैं वो भी सच हो जाता है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली तो इस आप अगर आप अच्छे एस्ट्रोलॉजर हैं तो आपके पास लोग भी ऐसी बातें पूछने आएंगे जहाँ पर कि आपके थ्रू उनको पॉजिटिव आंसर मिल रहा है, क्योंकि आपका टाइम भी उस टाइम शायद अच्छा चल रहा
हाँ। अच्छा, तो इससे क्या एस्ट्रोलॉजर का जो कर्म होता है वो भी थोड़ा इधर उधर होता है अगर आप किसी और के साथ किसी और की कुंडली में छेड़छाड़ कर रहे हो तो?
है। तो ये बहुत ही मतलब माइन्यूट सब्जेक्ट है इन that Regard, right.
hmm.
मतलब नेग्लिजेंस यहाँ पे टिपिकली क्या होता है कि ये हम जब शुरू में सीखते हैं तो एक मज़े के लिए सीखते हैं, फैशन है सीखना, बहुत मज़ा आता है।
हाँ हाँ हाँ।
बट अगर मान लीजिए मैं किसी को कुछ बोलूँ और मेरे थ्रू कोई डर जाए, मान लीजिए आज मैं यहाँ पे कुछ ऐसा बोल के जाऊँ, मान लीजिए जब हम चंद्रमा के बारे में बात करेंगे, मैं कुछ ऐसा बोलूँ जिससे कि ना इमोशनली उसको कुछ डर लगे कि यार इसने मुझे क्या बता दिया, तो उसका प्रभाव मेरे लाइफ में भी आना है।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। अच्छा।
ऑन द अदर हैंड मान लीजिए इस सब्जेक्ट के बारे में आज हम बात करते हैं और किसी को कुछ अच्छा महसूस हो, उसका फल भी मेरे ऊपर आएगा।
अच्छा, तो मतलब अच्छा भी हो जाता है।
बिल्कुल, अगर मान लीजिए आज आप ये बिजनेस चला रहे हैं तो आपके थ्रू अगर किसी का घर चल रहा है, आपकी लाइफ में भी उसका फल आएगा।
हाँ।
उसी तरीके से एस्ट्रोलॉजर के लिए भी इज़ द सेम थिंग.
हम्म। जैसे लोग डरा देते हैं भाई आपका ना ये ग्रह बहुत ख़राब बैठा है ये, अब ग्रहों को मेरे मेरे को परेशान करने के अलावा और कोई काम नहीं है क्या? उनका तो ऐसा आजकल जो दिखाते हैं लोग कि भाई आपकी कुंडली में राहु यहाँ बैठा है, शनि यहाँ बैठा है, ये तो ऐसी तैसी करेंगे। मुझे नहीं लगता कि उनके पास इतना टाइम, ग्रहों के पास और देवताओं के पास इतना टाइम है कि वो बैठ के मेरे ऊपर स्पेशली देखेंगे कि इसका टाइम ख़राब करना है मुझे। तो वो क्या होता है वाकई में ग्रह ख़राब होते हैं और कैसे होते हैं? ग्रह तो I don't think कि ख़राब हो सकते हैं।
तो पहले एक बात समझ लेते हैं कि आप शादीशुदा हैं, है ना?
हाँ जी।
आपकी शादी होने के बाद आपके लाइफ में कुछ पॉजिटिव इवेंट्स भी होंगे, कुछ नेगेटिव इवेंट्स भी होंगे।
जी। जी।
बट मान लीजिए एक लंबे टाइम तक अगर आपकी शादी चली है, I am assuming कि आपकी वाइफ तो आपको अच्छी मिली, बट ऐसा तो हम नहीं कह सकते कि उन्होंने आपसे कभी झगड़ा नहीं किया होगा, या आप या उनके वजह से आपको कभी या आपने कभी झगड़ा नहीं किया हो, या आप दोनों ने एक दूसरे को कभी दुख नहीं दिया।
हम्म। जी। नहीं, बिल्कुल नहीं कह सकते। या मैंने कभी झगड़ा ना किया हो। बिल्कुल।
प्लैनेट्स भी उसी तरीके से काम करते हैं कि अगर कोई प्लैनेट आपकी पूरी कुंडली में जहाँ कहीं भी है तो ऐसा नहीं कि वो सिर्फ आपको बुरे रिजल्ट्स ही देगा या सिर्फ आपको अच्छे रिजल्ट्स ही देगा।
अच्छा। हम्म। हम्म।
जैसा मैंने कहा, आपके कर्मों के अनुसार जो प्लैनेट की पोजीशन तय हो गई है, इस जन्म में फिर आप कैसे कर्म करेंगे उसके हिसाब से वो अच्छे या बुरे रिजल्ट आपको देगा।
हम्म। हम्म। अच्छा।
लेकिन आपने बिल्कुल ठीक कहा कि किसी प्लैनेट को मुझसे या आपसे दुश्मनी नहीं है कि अब मैं इसकी ज़िंदगी में बस परेशानियां ही भरता जाऊँ।
बवाल मचाऊं।
ऐसा नहीं है। मतलब वो अल्टीमेटली सारे प्लैनेट जो है वो आपको अच्छे रास्ते के ऊपर ही लेके जाना चाहते हैं।
हाँ, हाँ।
मेथड सबका अलग अलग है। मान लीजिए अगर आप चाहें तो हम लोग एक एक करके सारे प्लैनेट्स के बारे में बात कर सकते हैं,
बिल्कुल, बिल्कुल। उससे पहले मुझे एक छोटा सा सवाल जवाब और दे दीजिएगा। जैसे मैंने अपनी कुंडली खोल ली, आजकल तो सॉफ्टवेयर्स आते हैं, तो मुझे ये कैसे पता चल सकता है वो 9 जो 12 जो घर हैं उनको देख के कि ये प्लैनेट जो मेरा है वो गलत इफेक्ट दे रहा है मुझे या ये प्लैनेट मुझे सही इफेक्ट दे रहा है?
क्योंकि मतलब I am assuming कि जो अपने व्यूअर्स होंगे वो शायद उस टेक्निकल नॉलेज को नहीं जानते हो, राइट।
हम्म। हाँ।
तो बेसिक से शुरू करते हैं।
बिल्कुल।
उसमें जहाँ पे भी मैं बता पाऊंगा कि कुंडली जिनको आता है वो कैसे देख सकते हैं, उस पर भी बात कर लेंगे।
नहीं, हमें उनको बताना है जिनको कुंडली देखना नहीं आता है, ताकि वो एक बार खुल जाए उनके आगे सॉफ्टवेयर से, तो उनको पता चल जाए कि मेरा ये ग्रह थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा है तो मैं उसका करूं या क्या करूं।
तो तो बिल्कुल उसके बारे में बात कर लेंगे।
बिल्कुल।
तो सबसे पहले जो सबसे पहला ग्रह है, जो सबसे इंपॉर्टेंट ग्रह है मेरे हिसाब से, वो है सूर्य, ठीक है।
हम्म, जी।
क्योंकि सूर्य के इर्द गिर्द ही बाकी सारे ग्रह घूमते हैं। अपने संसार में जो भी एनर्जी का सोर्स है वो सूर्य ही।
हम्म।
वो प्लांट ने अपना खाना बनाया फोटोसिंथेसिस के थ्रू, हमको वो खाना मिला, कौन रिस्पॉन्सिबल है उसके लिए? सूर्य रिस्पॉन्सिबल है।
सूर्य।
डेली कौन आता है? सुबह सुबह सूर्य आते हैं, सूर्य देवता आते हैं।
सूर्य।
तो Surya is the most important planet in the horoscope.
Energy, energy Surya है।
Energy का सोर्स है, बाकी प्लैनेट्स भी उसी के थ्रू उनको एनर्जी मिलती है, एक तरीके से हम कह सकते हैं।
हाँ। जी।
तो अब अगर मान लीजिए किसी कुंडली में ना सूर्य अच्छा बैठा है, तो कैसे समझे कि मेरा सूर्य अच्छा है या हाँ या बुरा है?
हम्म। अच्छा है, हाँ। बुरा है।
तो सबसे पहले तो सूर्य जो है वो पिता का कारक होता है। तो अगर आपकी आइडियोलॉजी पिता से मैच करती है तो सूर्य आपकी कुंडली में अच्छा है।
जी। अच्छा, मतलब मेरे और मेरे फादर के अगर रिलेशनशिप्स अच्छे हैं।
रिलेशनशिप can be good और बैड, बट आइडियोलॉजी मैच करती है।
अच्छा।
मतलब यू हैव ऑलवेज लुक्ड, हो सकता है कि आपके पिता आपको डांटते हो, फटकारते हो,
पर मैं उनकी बात को समझता हूँ और उनको मुझे लगता है कि वो ठीक बोल रहे हैं।
इज्जत इज्जत करते हैं आप, राइट।
हाँ।
तो कहीं ना कहीं सूर्य जो है वो कुंडली में अच्छा बैठा है, but that is not the only reason.
अच्छा। अच्छा।
अब मान लीजिए उसके अलावा आप जैसे बहुत लोग देखेंगे ना, बचपन से ही जैसे क्लास में हम पढ़ाई करते हैं तो कोई ना अचानक से मॉनिटर बन जाता है अपनी क्लास का, तो उसको एक पोजीशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है किसी किसी को बचपन से ही मिलने लगती है।
हम्म।
तो that is also a indication of कि अच्छा सूर्य मिला है।
Effect of sun. सन।
तो आप चाहें या ना चाहें आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी मिल जाएगी, आप लीडर बन जाएंगे कहीं ना कहीं।
अच्छा।
आप क्रिकेट खेलने के लिए गए थे, लोगों ने बोला अरे तुम कैप्टन बन जाओ, ठीक है। उसी तरीके से धीरे धीरे जैसे जैसे आप बढ़ते जाते हैं, आप कॉर्पोरेट में गए, शुरू में ही आपको जो आपका मैनेजर था वो शायद कंपनी छोड़ के चला गया, वो पोजीशन आपको मिल गई, चार लोगों को मैनेज करने के लिए मिल गया।
हम्म। हम्म।
तो अगर लीडरशिप की पोजीशन आपको लाइफ में मिल रही है तो भी आप, आपका सूर्य जो है वो अच्छा है। उसके अलावा लाइफ में अगर आपने डिसाइड किया कि मैं कोई काम करूंगा, आप उसको कंसिस्टेंटली कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, that is also dependent on sun. क्यों?
अच्छा।
क्योंकि डेली, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा, डेली सुबह कौन आता है?
सन।
सूर्य आता है। तो मतलब whether you are able to show up at the same time every day और not, that is also dependent on sun.
अच्छा।
और अगर ये आप कर पा रहे हैं, मान लीजिए आपने जिम ज्वाइन किया, आपने डिसाइड किया कि एक जनवरी आया, मैं आज बारह हज़ार की मेंबरशिप ले लेता हूँ, और तीन दिन के बाद आपने जाना छोड़ दिया तो सूर्य खराब है, ठीक है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो सूर्य के ऊपर डिपेंडेंट करती हैं। उसके अलावा एक और चीज़ क्या है कि अगर आपको सूर्य ने कोई अच्छा पोजीशन पहुंचा दिया तो आपके बातों की वैल्यू फिर बहुत ज़्यादा हो जाती है।
हम्म। अच्छा।
कहने का मतलब ये है कि अगर आपने किसी को कुछ प्रॉमिस किया कि हाँ भाई, जैसे मान लीजिए कॉर्पोरेट में कोई मैनेजर है, उसने अपने नीचे वाले को ये प्रॉमिस किया कि मैं तुमको प्रमोट करा दूंगा, या तुमने ये काम किया तो मैं तुमको ये जो है दिलवा दूंगा।
हम्म। दिलवा दूंगा।
Same thing works in government also. किसी भी सेक्टर में हो आप, कहीं ना कहीं आप किसी न किसी को कुछ प्रॉमिस करते हैं या अपने बच्चे को कुछ प्रॉमिस करते हैं, तो अगर वो आप प्रॉमिस निभा पा रहे हैं या आपके मन में ये तो है कि यार ये मैंने इसको प्रॉमिस किया था, मैं ये करके दे दूंगा उसको, तो सूर्य अच्छा है।
तो आपका
वेराज अगर आपको लगता है कि चलो बोल दिया तो बोल दिया, तो सूर्य अच्छा नहीं है। दूसरी बात, आप हर किसी को समान भाव से अगर देखते हैं, सूर्य को ना हम भगवान राम के अवतार के साथ एसोसिएट करते हैं। आप उनकी लाइफ के बारे में देखिए तो वो उन्होंने कभी किसी के बीच में भेद नहीं किया।
भेदभाव नहीं किया।
और दूसरा, पिता के साथ अगर आप देखिए तो पिता ने जो बोल दिया वो मैं करूँगा, राइट।
हम्म।
सेना थी लेकिन क्योंकि वनवास में थे तो उस सेना को यूज़ करके अपनी पत्नी को लेने के लिए नहीं गए, लेकिन पत्नी के प्रति भी अपनी जिम्मेदारियों को ऐसा नहीं था कि वो भूल गए, उन, उनको भी निभाने के लिए गए वो।
बिल्कुल। छोड़ दिया कि निभा नहीं किया।
तो वो अच्छे सूर्य की निशानी होती है।
अच्छा।
तो अभी कलयुग में ऐसा तो है नहीं कि किसी को भी एकदम आइडियलिस्टिक सूर्य मिलेगा।
हम्म।
एक और उससे पहले एग्जाम्पल आपको देता हूँ। आप मान लीजिए लाइफ में मेहनत करते हैं, हम हर कोई मेहनत करते हैं कि हमको फल मिल जाए, तो उसमें से जब भी उस फल में जो फेम वाला पार्ट एसोसिएटेड है कि यार जो मैंने मेहनत की है ना उसका एक हिस्सा जो है इन टर्म्स ऑफ फेम मुझे मिले, कि मुझे रिकॉग्निशन मिलना चाहिए लाइफ में, तो रिकॉग्निशन अगर आपको टाइम टाइम से बराबर मिल रहा है, सब कुछ लाइफ में टाइम पे हो रहा है, तो सूर्य अच्छा है।
जी। हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा।
बट अगर उसमें डिले आ रहा है या मिल ही नहीं रहा है या फिर उसको पाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ रही है, फिर मिला तो कुछ मज़ा ही नहीं आ रहा है, तो भी सूर्य अच्छा नहीं है।
हम्म। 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 अच्छा।
तो ये सूर्य के सारे लक्षण होते हैं जिससे क्या पता कर सकते हैं कि अच्छा है या बुरा है।
तो ये मुझे एक चीज़ बताओ ना आप कि ये सूर्य अच्छा या बुरा कैसे हो जाता है? क्या ये हमारे पिछले जन्म के कर्मों की वजह से है या हाउसेस, कौन से हाउस में बैठा है सन, उस पर भी डिपेंड करता है कि वो अच्छा या बुरा है?
बिल्कुल। तो देखिए, जो हाउसेज हैं अलग अलग हाउस में और अलग अलग साइन में जो है सूर्य अलग अलग टाइप के रिजल्ट देता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए सूर्य अगर मेष मेष राशि में हो यानी एरीज के साइन में हो, तो उसको हम बोलते हैं कि वो एग्जॉल्टेड सूर्य है, यानी कि उसको काफ़ी स्ट्रेंथ है वहाँ पे, वो अच्छे रिजल्ट देगा कुंडली के अंदर।
हम्म। अच्छा।
बट वो सिर्फ डी वन कुंडली में है, ज़रूरी नहीं है कि वो फलित हो, फिर आपको नवांश बाकी कुंडली भी देखना पड़ता है।
अच्छा। ओके।
पर जो मैंने लक्षण बताए उससे आप समझ सकते हैं कि वो अच्छा है या नहीं। यानी कि सूर्य जो है पहले हाउस में अच्छा रिजल्ट देगा, पांचवें हाउस में अच्छा रिजल्ट देगा, दसवें हाउस में बहुत अच्छा रिजल्ट देगा।
अच्छा।
किस चीज़ के लिए? करियर, करियर में फेम देगा आपको, रिकॉग्निशन देगा। सेवन्थ हाउस में उतने अच्छे रिजल्ट सूर्य जो है नहीं देता, नाइन्थ हाउस में अच्छे रिजल्ट देता है, ट्वेल्थ हाउस में उतने अच्छे रिजल्ट नहीं देता।
नहीं देता।
तो इस तरीके, या दूसरे घर में रहेगा तो आपकी फैमिली में कोई ना कोई फेमस होगा।
अच्छा।
दसवें घर में होगा तो जैसे मैंने कहा कि आप अपने करियर में, आप जैसे आपको मैंने रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात की थी, राइट, दसवें घर में अगर सूर्य है तो आप जाएंगे, आपके लिए जगह पहले से तैयार है। चाहे आप एसोसिएट लेवल पे भी गए, जैसे मैंने कहा मैनेजर छोड़ के चला गया, छुट्टी पे चला गया, आपके ऊपर ज़्यादा जिम्मेदारी आ गई, आपने इतना अच्छा निभाया, बॉस ने कहा यार ये लड़का इसको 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 ऊपर लेकर के चलते हैं।
तो इसी को मैनेजर बना दो।
तो सूर्य इतना बलवान ग्रह है। तो जो फिल्म स्टार्स होते हैं तो उनमें से जिनको की इज्जत के साथ फेम मिला है तो वो सूर्य की वजह से मिला है।
अच्छा। ओके।
सिर्फ फेम मिला है वो राहु की वजह से मिलता है, ठीक है।
अच्छा।
तो इस तरीके इनफैक्ट आप रिलेशनशिप में भी हैं तो भी सूर्य बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपकी शादी हो चुकी है, आपको पता होगा कि आपने अपनी वाइफ को अगर कुछ प्रॉमिस किया था तो वो निभाना है आपको, वो निभा पाएंगे या नहीं निभा पाएंगे वो डिपेंड करता है सूर्य के ऊपर।
ओके। हम्म। सूर्य के ऊपर।
तो मैं राशियों के ऊपर इसलिए नहीं बात कर रहा क्योंकि फिर शायद लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, क्योंकि सिर्फ हम राशि कुंडली के बारे में बात कर पाएंगे, लेकिन इन लक्षणों से भी आप समझ सकते हैं कि सूर्य अच्छा है या नहीं।
अच्छा।
अब मान लीजिए किसी को जैसे पिता के साथ अच्छे रिलेशन नहीं है, they don't look up to their father कि अरे यार मेरे पापा जो है for some reason you know like I don't have a good relation, ऐसा होता है, इज्जत नहीं है या गुरुओं के प्रति इज्जत नहीं है, तो आप इसको ठीक कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि ठीक नहीं कर सकते।
जो बोल रहे हो गलत है या वैसा कुछ फील है दिल में। अच्छा, मतलब इनकी रेमेडीज भी हैं।
इनकी रेमेडीज़ भी हैं, राइट, लेकिन वो रेमेडीज़ जो हैं वो कर्म से रिलेटेड ही हैं, है ना।
अच्छा।
तो एक रेमेडी तो ये जैसे मैंने ये रूबी पहना हुआ है, हाँ, लेकिन ये भी कहीं ना कहीं जा करके मुझे कर्म करवाएगा, क्योंकि मैंने ये तो पहन लिया, कोई कर्म तो मैंने अभी किए नहीं है, तो या तो फ्यूचर में मेरे साथ सूर्य से रिलेटेड कोई अच्छा होने वाला था, मैं उसको बोरो कर रहा हूँ, या फिर आगे जा करके ये कहीं ना कहीं मुझसे सूर्य से रिलेटेड कर्म करवाएगा, ठीक है।
रूबी पहना हुआ है सन के लिए होता है। ओके। हम्म।
बगैर कर्म के कुछ भी रेमेडी काम नहीं करता। लेकिन दूसरा है कि आप गायत्री मंत्र का जाप करिए। गायत्री मंत्र का जाप चुपके से करिए, अकेले में करिए, ये नहीं कि जैसे हम लाउड स्पीकर लगा करके करते हैं वैसे गायत्री मंत्र का जाप नहीं करना चाहिए, या फिर किसी गुरु से दीक्षा ले लीजिए उसकी। तो टिपिकली बहुत लोगों को तो आप देखते होंगे जब उनका जनेऊ होता है तो उनको पिता या गुरु उनके कान में मंत्र देते हैं, या फिर कोई भी अगल बगल पंडित जी मिले या कुछ भी मिले जिन पे आपको भरोसा हो, तो उनसे आप उसकी दीक्षा ले लीजिए और वो गायत्री मंत्र करिए तो भी सूर्य आपका मजबूत होगा। नहीं तो आप शिव भगवान की पूजा कर सकते हैं, भगवान शिव की।
अच्छा।
आप आदित्य हृदय स्तोत्रम है, अगर टिपिकली जिनको सेल्फ कॉन्फिडेंस, इनफैक्ट वो भी एक लक्षण है कि आपको ना खुद पे भरोसा नहीं है, खुद पे, दुनिया पे नहीं, खुद पे जब भरोसा नहीं है या कॉन्फिडेंस नहीं है, या फिर आप विचलित हो जाते हैं, कुछ भी अगर आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी के पोजीशन में अगर मैं डाल दूँ, आपको लगता है ये तो मुझसे नहीं हो पाएगा, तो भी सूर्य खराब है।
हम्म।
उसको ठीक करने के लिए, कॉन्फिडेंस भरने के लिए आदित्य हृदय स्तोत्रम, वो बहुत पावरफुल मंत्र है, ठीक है।
अच्छा।
तो इस तरीके से इनफैक्ट एक किताब है योगाज ऑफ द सन, उसमें सूर्य के 108 नाम दिए गए।
ओके।
आप उन आठ एक सौ आठ नामों का जाप भी अगर रेगुलर लेवल पे करेंगे तो भी आपका सूर्य,
अच्छा, वो एक माला 108 उनके नाम कर लो आप।
सूर्य के नाम या फिर सूर्य का कोई भी आ, मतलब नाम का जाप, राम का नाम लेंगे तो भी आपका सूर्य जो है मजबूत होगा। There is no doubt about it. मतलब क्योंकि जब भी आप कर्म करेंगे, क्योंकि जब आप नाम लेते हैं ना तो ज्योतिष में घर, बारह घर होते हैं, जिस तरीके से नाइन प्लैनेट है, बारह राशियाँ होती हैं और बारह घर भी होते हैं, तो उसमें से दूसरा घर आपकी बोली का होता है।
जी।
जैसे मैं और आप बात कर रहे हैं वो तीसरा घर है, स्पीच कम्युनिकेशन हो रहा है यहाँ पे, बट दूसरा घर जो है वो आपके मुंह से क्या निकल रहा है।
ओके।
जैसे मान लीजिए आप रोड पे हम कार चलाते हैं, कुछ गड़बड़ हुआ तो मुँह से गाली निकलती है, उसका भी प्रभाव है।
अच्छा।
उसी तरीके से अगर मान लीजिए कुछ लोग हनुमान चालीसा का डेली बात करते हैं, या कुछ लोगों के मुंह से आप कुछ भी होगा ना ऐसा चोट लगेगा तो हे राम, हे हरे राम हरे कृष्ण, तो that is a good habit.
हम्म। हम्म।
क्योंकि जब वो आप बोलते रहते तो आप वो इष्ट को हमेशा याद कर रहे हैं।
अच्छा।
और अगर नीम करोली बाबा में आपको भरोसा है तो मैंने कभी कहीं तो उनके बारे में पढ़ा था, वो कहते थे कि राम का नाम लेते रहो, क्या पता कब दिल से निकल जाए और ज़िंदगी बदल जाएगी।
<laughs>
तो आप जब भी कोई भी मंत्र का उच्चारण करते हैं तो उसका बहुत प्रभाव पड़ता है आपकी ज़िंदगी के ऊपर। कुछ और नहीं कर सकते तो सुबह सुबह उठ के सूर्य को जल दीजिए।
जल दीजिए।
उसमें कोशिश भाई इतना करना है कि अगर जिस टाइम सूर्य का उदय हो रहा है उस टाइम अगर मुश्किल है तो उसके पंद्रह मिनट आगे पीछे कर लीजिए। बट डोंट बी Like कि आज छः बजे किया, अगले दिन दस बजे किया, फिर अगले दिन नहीं किया, because
अच्छा। और 11 बजे का सन पे तो क्या ही जल चढ़ाओगे आप।
हाँ मतलब एक तो कोई फ़ायदा नहीं है उसका और ना ही वो कंसिस्टेंसी है। तो सूर्य कंसिस्टेंसी ढूंढता है, या आपने डिसाइड किया कि मैं ये करूँगा, वो लगातार आप करते रहिए,
अच्छा। अच्छा, तो आपका सन स्ट्रॉन्ग है अगर आप कर पा रहे हैं तो।
पक्का। और भी बहुत सी सारी चीज़ें कर सकते हैं। अगर आपके पास ये भगवान ने ये मौका दिया है कि अपने पिता की सेवा कर पाएँ तो भी बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
जिसके पास पिता नहीं है उससे पूछिए,
अच्छा। नहीं, मेरे फादर नहीं है।
मतलब I am very sorry, मतलब लेकिन जब वो नहीं रहते हैं ना तब हमको पता चलता है कि उनका महत्व क्या है।
बिल्कुल।
आपने देखा होगा कि एक अगर पिता को आपको समझना है ना या सूर्य को समझना है तो एक इमेज आपके मन में आनी चाहिए कि पिता अपने बच्चे को ना हमेशा अपने कंधे पे उठा के रखता है, क्योंकि जो चीज़ वो नहीं देख पा रहा है ना, हाँ उसको, क्योंकि उसका फ्यूचर है वो।
कंध उठा के रखता है, उसको वो दिखाई दे।
इसीलिए सूर्य जो है वो कुंडली में फिफ्थ हाउस को रूल करता है, जो कि बच्चे का घर होता है और जो कि आपके भविष्य का घर होता है।
अच्छा।
जब भी कोई इंसान बच्चा पैदा करता है तो उसके मन में क्या होता है कि जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा तो ये मेरा ख्याल रखेगा।
अच्छा। हाँ, और ये मेरे से आगे जाए।
हाँ, तो सूर्य आपका भविष्य भी है कि आप, क्योंकि सूर्य को एक तरीके से आप देखिए तो ज़िंदगी में चाहे कुछ भी अंधकार हो, सूर्य हमको ये होप देता है कि ये ठीक हो जाएगा, मैं कल फिर वापस आऊँगा, है ना।
ठीक हो जाएगा।
तो वो सूर्य का
नया दिन, नया दिन आएगा तो नया कुछ चल होगा।
हंड्रेड परसेंट, तो वो सूर्य का महत्व है कुंडली के अंदर। तो इसीलिए पिता अगर हैं किसी के तो मैं कहूँगा कि पिता की सेवा कर लीजिए।
ठीक है।
पिता अब नहीं रहे, आपका मान लीजिए पिता के साथ बुरा रिलेशनशिप है, आप नहीं मिल सकते उनसे, तो किसी गुरु की सेवा कर लीजिए। वो जुपिटर में भी हेल्प करेगा, उसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन सूर्य के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्प।
अच्छा, तो अभी उसके बाद, अच्छा, पर आपने मुझे ये नहीं बताया कि ये कैसे पता चले कि भाई ये मेरा सूर्य जो है ये इस घर में बैठा है तो ये अच्छा है, इस घर में बैठा है तो ये बुरा है।
सिंपल बताता हूँ, मान लीजिए अगर सूर्य फर्स्ट हाउस में है तो अच्छा है, फिफ्थ हाउस में तो अच्छा है, नाइन्थ हाउस में है तो अच्छा है, टेंथ हाउस में तो अच्छा है, एलेवेंथ हाउस में है तो भी अच्छा है, ठीक है।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
लेकिन अब यही फर्स्ट हाउस में सूर्य बैठा था, जैसे मेरा फर्स्ट हाउस में, लेकिन उसके साथ शनि भी बैठा है, तो कुछ तो मैं ब्लेमिश लेके आ रहा हूँ ना, क्योंकि सूर्य और शनि जो है वो एक दूसरे में उनका अच्छा रिलेशन नहीं है, क्योंकि शनि देव जो है वो सूर्य के पुत्र हैं।
हाँ। अच्छा। हाँ। चलते नहीं साथ में। पुत्र है। अच्छा, तो शनि, शनिदेव का खुद का सूर्य अच्छा नहीं है।
लेकिन <laughs> बिल्कुल कह सकते हैं आप, तो क्योंकि उनके बीच उनकी मतलब एक दूसरे के साथ नहीं बनती है, तो सूर्य और शनि भी आपकी कुंडली में अगर मिला है तो वो कहीं ना कहीं एक ब्लेमिश है आपके ऊपर।
बनती है। अच्छा।
लेकिन इसमें एक अच्छी बात बताता हूँ मैं आपको, आपको बहुत सारे ऐसे आईएएस ऑफिसर्स मिलेंगे जिनकी कुंडली में ना सूर्य और शनि एक साथ होता है। अब शनि के बारे में बात कर लेते हैं तो आपको समझ में भी आ जाएगा।
बिल्कुल।
अब सूर्य का जैसे मैंने कहा कि वो आपको पोजीशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी में पहुंचाता है। पोजीशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी में जब आप पहुंचते हैं तो किसकी सेवा करते हैं आप?
जनता की या जो आपके नीचे हैं या सबका टेक केयर करना पड़ता है।
जैसे आप मान लीजिए आप राजा हैं तो आप किसकी सेवा करते हैं?
जी।
अपनी प्रजा की। अगर आप अच्छे राजा हैं तो आप अपनी प्रजा की सेवा करेंगे, द प्रजा will also look up to you. चाहे हम मोदी जी के बारे में, I can be pro Modi, I can be anti Modi, but जिनको भी वो मान लीजिए घर मिल गया, राशन मिला, गैस सिलेंडर मिला, शौचालय मिला, पाँच हज़ार रुपये या जो भी वो पैसे मंथली डालते हैं, पाँच हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, जिनको भी वो मिल गया, उनकी तो दुआ मिल रही है ना उनको, मोदी जी को।
वो खुश है। बिल्कुल।
तो मोदी जी ने अपना शनि तो अच्छा कर लिया। तो शनि बहुत इंपॉर्टेंट है सूर्य के लिए, क्योंकि सूर्य आपको उस, जैसे मैंने क्या कहा था थोड़ी देर पहले कि सूर्य
अच्छा। आपको वहाँ पहुँचाएगा और काम करवाएगा शनि।
शनि, और काम किसके लिए करवाएगा? शनि के लिए। शनि कौन है? समाज में वैसे लोग इनके बारे में कोई नहीं सोचता। आप जब भी कोई पॉलिसी बनती है, कुछ भी गवर्नमेंट बनाता है, तो सोचता है कि ना बिजनेस हो जाए, ऐसे हो जाए, फिर ट्रिकल डाउन इफेक्ट होकर के नीचे बॉटम ऑफ द पिरामिड वालों को मिलेगा।
हम्म।
वो शनि वो बॉटम ऑफ द पिरामिड है। And I am not talking about caste and this thing, but जो सोसाइटी में किसी ना किसी तरीके से पीछे छूट गए उनके बारे में शनि सोचता है, और वो चाहता है कि वो जो राजा है वो उसके बारे में सोचेगा।
hmm. पीड़ित लोग हैं जो।
आप नहीं सोचेंगे अपने तो कहीं ना कहीं आप भी फिर भी आप
अच्छा। After a point of time प्रजा फिर भड़क ही जाती है अगर।
it will come back to you. तो शनि इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मैंने कहा कि अगर मान लीजिए मेरा सूर्य और शनि एक साथ है तो फिर वो ऑपोजिट एनर्जीज हैं, काम दोनों एक ही करवाएंगे, लेकिन फिर वो सूर्य अगर अकेले मुझे मिलता तो आज मेरे पास मतलब काफ़ी फेम मिलता मुझे लाइफ में, बट क्योंकि वो शनि है तो वो धीरे धीरे देगा।
हम्म।
क्योंकि शनि का नेचर क्या क्या है कि वो आपसे मेहनत करवाएगा।
अच्छा।
जैसे मैंने सूर्य में क्या कहा था, सूर्य अगर मजबूत है, आपने जॉब ज्वाइन किया, आपको कोई अच्छा पोजीशन मिल गया, राइट, रिकॉग्निशन बहुत ईजिली मिल गया। शनि सीढ़ी की तरह है, आज कुछ मिला, फिर आप वहाँ पहुँचे, आपको लगा अब शायद ज़िंदगी ठीक हो जाएगी, फिर वो बोलेगा अरे रुको अब थोड़ा और मेहनत करो, तो फिर दो तीन साल चार साल और मेहनत करेंगे तब दूसरा पोजीशन मिलेगा, फिर थोड़ा और, फिर थोड़ा और।
हम्म।
आपको हमेशा लाइफ में लगेगा ना कि कुछ ना कुछ कमी है, मैं इतनी मेहनत करता हूँ मुझे मिलता नहीं है, तो वो शनि है। क्योंकि वो आपको पेशेंस, परसिवरेंस, जस्ट अंडरस्टैंडिंग की लाइफ में भाई ऑब्स्टिकल आएंगे, उनको पार करना पड़ेगा तभी जाके तुमको कुछ मैं दूंगा, वैसे नहीं दूंगा।
अच्छा।
तो वो शनि है। तो किसी को अगर मेहनत करने की क्षमता है, आज लाइफ में कुछ प्रॉब्लम हो तो भी वो हंसता रहेगा कि कोई बात नहीं, बहुत बहुत स्ट्रांग है।
तो उसका शनि स्ट्रांग है। अच्छा।
जो आप देखेंगे ना कि आप, बहुत लोग आपको ऐसे दिखेंगे कि रूम में अगर है तो ना उसको उसकी तरफ उनका ध्यान जाएगा जिसको की तकलीफ है, तो शनि अच्छा है। किसी को अगर ये मन करता है कि मैं समाज के लिए कुछ करूं, जन कल्याण हो, तो शनि अच्छा है। आप एनजीओ में काम कर रहे हैं, शनि अच्छा है। आप निस्वार्थ भावना से किसी के लिए कुछ कर रहे हैं, शनि अच्छा है। आप जो भी आपको काम मिला है बगैर कंप्लेन, मतलब काम अच्छा है बुरा है छोटा है ऐसा कुछ नहीं है आपके मन में, तो शनि आपका अच्छा है। बट वहीं पे कुछ लोगों का होगा नेचर हमेशा कंप्लेन करने का कि कुछ भी होगा ना मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, तो शनि कहीं ना कहीं गड़बड़ है आपका, क्योंकि आपको जैसे ही थोड़ा डिफिकल्ट सिचुएशन में डाला जाता है तो आपको दिक्कत होती है।
हम्म।
शनि अगर अच्छा है तो इंसान को पसंद आएगा ऐसा काम करना जो उसको काम करना पसंद नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल जब जिम जिम आप शुरू में ज्वाइन करते हैं, जब आपकी मतलब you know शरीर में आपको उसका रिजल्ट नहीं दिखता है, तब जिम जाना किसी को पसंद नहीं है।
हम्म।
एक बार वो रिजल्ट आ गया तब अच्छा लगता है अपने को। तो शनि आपको ऐसा काम करवाएगा ना जो बोरिंग है, जो मोनोटोनस है, जो कोई नहीं करना चाहता।
हम्म।
मान लीजिए जॉब में अगर मैं हूँ तो तीस को मेरी सैलरी आती है, लेकिन वो एक से लेकर के उनतीस तक उसके लिए मुझे मेहनत करनी पड़ती है, तो वो जो मेहनत करने की क्षमता है वो शनि देता है।
तो शनि का ये रोल है हमारे लाइफ में।
ठीक है।
कहीं ना कहीं आपके जो बूढ़े लोग हैं आपके लाइफ में, या जो गरीब लोग हैं, आपके सर्वेंट्स हैं, या कस्टमर सपोर्ट से जब आप बात करते हैं तो वहाँ जो कोई आपको हेल्प करता है वो शनि देव के थ्रू आपके लाइफ में वो आते हैं।
हम्म। अच्छा, और अगर शनि हमारा ख़राब है तो उसके लिए कैसे हम लोग उसको ठीक कर सकते हैं?
बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे जो भी इनके कारकत्व हैं, सबसे पहले तो शनि के लिए ना आप दान कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा, जो कोई बूढ़ा इंसान है उसको हेल्थ में किसी तरीके की ज़रूरत है तो आप उसको हेल्प कर सकते हैं।
हम्म।
किसी बूढ़े इंसान को दान कर सकते हैं। कोई बीमार है जैसे मैंने कहा, उसके लिए आप दान कर सकते हैं। किसी को आपको लगता है इसका कुछ नहीं हो सकता, आप उसके लिए कुछ कर दीजिए, ठीक है, तो भी आपका शनि अच्छा हो सकता है।
अच्छा।
और इन सब चीज़ों को करेंगे तो डेफिनेटली, लेकिन शनि में क्या है ना, वो रिजल्ट आपको बहुत डीले करके देगा। इनफैक्ट जब मैंने कोई भी आप रेमेडी भी करेंगे ना, शनि अगर अच्छा नहीं तो रेमेडी नहीं कर पाएंगे आप।
डिले करके देगा। अच्छा।
जुपिटर अच्छा नहीं तो रेमेडी मिलेगा ही नहीं, क्योंकि भगवान का आशीर्वाद नहीं है या गुरु का आशीर्वाद नहीं है। शनिदेव अगर अच्छे नहीं है तो आप दो दिन रेमेडी करेंगे, तीसरे दिन या तो आप उठेंगे ही नहीं, या आप भूल जाएंगे, या कुछ ना कुछ बाधा आ जाएगी। क्योंकि आप जब भी अपने शास्त्रों को ही पढ़ेंगे ना, तो वहाँ पे कई सारे ऐसे चीज़ों के बारे में बताया गया कि भगवान ने उसकी परीक्षा ली या गुरु ने उसकी परीक्षा ली, तो परीक्षा शनिदेव लेते हैं।
हम्म।
तो आपके थ्रू अगर मान लीजिए किसी किसी ना किसी को कभी ना कभी पनिशमेंट मिला हो आपकी वजह से, तो भी आपका शनि अच्छा है।
तो भी शनि अच्छा है। अच्छा।
या आपको ऐसा लगता है ना कि भाई ये तो तुम्हारे कर्म है, भाई तुम्हारी वजह से तुम्हारा ऐसा हो रहा है, तो भी शनि अच्छा है, क्योंकि वो भी भेदभाव नहीं करता।
अच्छा।
लेकिन उसका भेदभाव ना, जैसे राजा के मन में हमेशा कर, करुणा का भाव होता है, शनिदेव में कोई करुणा नहीं है। अरे तुमने गलती की है, तुमको ये भुगतना है।
तुमको ही भुगतना पड़ेगा।
दोनों काम एक ही करवा रहे हैं, शनि और सूर्य, लेकिन वो डिफरेंस है उन दोनों के अंदर।
तो इसके बाद एक ग्रह, दो ग्रह और हैं ऐसे जिनको, जिनका नाम लेके ना बहुत डराया जाता है कि भाई ये तुम्हारी कुंडली में बैठ गए हैं आके, अब तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, वो है राहु और केतु। <laughs> इनका क्या सीन है ये भी बता दो।
शनि का रेमेडी हमने कवर कर लिया ना, लेकिन
शनि का रेमेडी हमने कवर कर लिया।
राहु वो कारण है जिसकी वजह से आपका जन्म हुआ है इस बार। तो हम जैसे अब हमारे कई सारे जन्म होते हैं, तो उन जन्मों में जो ये जन्म अगर मेरा हुआ है, तो इस जन्म में राहु वो दिखाता है कि मुझे इस जन्म में क्या एक्सपेरिमेंट करना है लाइफ के अंदर, कौन सा ऐसा मेरी ज़िंदगी का है जहाँ पर कि मुझे भागना है,
और मैंने सुना है राहु और केतु हमेशा ऑपोजिट हाउसेज में रहते हैं।
क्योंकि वो आ, उनके पीछे एक स्टोरी है।
स्टोरी है वो मुझे मालूम है स्टोरी।
हाँ हाँ, तो वो भगवान ने उनका सर जो मोहिनी अवतार लेकर के सर अलग किया था, जिसकी वजह से सर और धर अलग हुआ और वही राहु केतु बनते हैं।
सर काटा था। हम्म।
तो वो हमेशा कुंडली में वन सेवन एक्सिस में रहेंगे, मतलब राहु जहाँ रहेगा उसके बिल्कुल ऑपोजिट जो है वो केतु रहते हैं। तो केतु कुंडली में उस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है जिसको कि आप पिछले जन्म में इतना कर चुके हैं कि आप उसमें पारंगत पा चुके हैं, मतलब उस चीज़ में आपको एक्सपर्टीज़ हासिल है।
अच्छा। ओके।
तो इसीलिए केतु को फ्लैग बोलते हैं। तो झंडा गाड़ने का मतलब क्या होता है कि आपने वहाँ झंडा गाड़ दिया, मतलब आप फतेह पा गए वहाँ पे, आपने जीत पा ली उस ज़िंदगी के उस हिस्से में।
अच्छा।
राहु किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है जहाँ पर कि आपको वो अभी एक्सपेरिमेंट कर करके सीखना है उस चीज़ को।
सीखना है।
जैसे मान लीजिए राहु सेवन्थ हाउस में किसी को मिल गया तो वो रिलेशनशिप में सीखता है।
या तो खुद धोखा खाएंगे, किसी और को धोखा देंगे, या रिलेशनशिप में जाएंगे ही नहीं, बोलेंगे मुझे ये नहीं चाहिए, फिर भी जाना पड़ेगा क्योंकि राहु वहाँ है, तो कहीं ना कहीं उनको रिलेशनशिप से रिलेटेड चीज़ों को करके उनको सीखना पड़ता है।
हम्म।
लेकिन राहु अगर कुंडली में अच्छा बैठा हो या बुरा बैठा हो, वो समझने की कोशिश करता है। तो राहु ना आपको इल्यूजन है, माया का कारक है वो, तो आपको चीज़ों के पीछे भगाएगा लाइफ में, ठीक है। अब आप भागेंगे तो दो चीज़ें हो सकती हैं, या तो जिस चीज़ के पीछे आप भागे या तो मिला या नहीं मिला।
उसे पकड़ लेंगे।
नहीं मिला तो अगर आपका राहु अच्छा है ना तो आप हंसते रह जाएंगे कि नहीं मिला, अरे बाप रे मैं हाँ, कि मतलब जैसे कई बार होता है कि आप किसी, कोई लड़का है तो किसी लड़की के पीछे, लड़की है तो किसी लड़के के पीछे, वो भागते रहते हैं भागते रहते हैं, हमको लगता है ना कि अगर ये मिल गई तो मेरी ज़िंदगी बन जाएगी।
अच्छा। पर मज़ा बहुत आया भागने में।
फिर जब नहीं मिलती है तो हमको लगता है यार ये क्या हुआ मेरे साथ। लेकिन वो भागने के चक्कर में अगर आपको कुछ मिल गया, जैसे कई बार क्या होगा कि किसी लड़की
फ्रेंड फ्रेंड सेट हो गई उसकी।
<laughs> नहीं मतलब वो भी हो सकता है अगर आपको फ्रेंड पसंद थी, लेकिन अगर मान लीजिए आपको करियर में कुछ अच्छा हो गया कि उस लड़की को पाने के चक्कर में आप जो है आपने पढ़ाई बहुत अच्छी कर ली और आपका करियर सेट हो गया, या लड़की के साथ भी सेम कि आपने वो लड़के के चक्कर में जो है आपको ये एहसास हो गया कि यार करियर मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, राइट, मुझे लड़कों के पीछे नहीं भागना, या आपने पढ़ाई बहुत अच्छी कर ली, कुछ तो मिला आपको तो राहु अच्छा है, बट वो आप भागेगी भी और आपको अंत में कुछ नहीं मिला तो राहु अच्छा नहीं है, ठीक है।
हाँ। हम्म।
बट राहु का काम ही है, जब भी राहु की दशा चलेगी, अंतर्दशा चलेगी कुंडली के अंदर, अंतर्दशा दशा मतलब टाइम पीरियड उसका, जहाँ पर कि वो ग्रह सबसे ज़्यादा जो है बलवान है आपकी कुंडली में। अगर कुछ नहीं मिला मतलब कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है राहु से रिलेटेड, लेकिन अगर वो आपको कुछ दे रहा है तो राहु अच्छा है।
राहु आपका ठीक है, राहु अच्छा है।
राहु में कुछ ऐसा बीच का कुछ नहीं होता, या तो मिलेगा या नहीं मिलेगा, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि आप जिस चीज़ के पीछे भागे आपको वही मिलेगा।
अच्छा, या तो मिलेगा या नहीं मिलेगा, वही मिले।
लेकिन राहु के साथ अगर राहु कुंडली में अच्छा है तो कई बार ऐसा होगा कि आप कोई मन में इच्छा थी, बचपन में शायद कोई इच्छा हुई होगी आपको, मन इच्छा हुई होगी मेरा प्रोडक्शन हाउस हो या एड की एजेंसी हो मेरी, तो इच्छा राहु पूरा कर देगा अगर राहु अच्छा है तो।
हम्म। अगर राहु अच्छा है तो ठीक है। और
लेकिन अगर राहु अच्छा नहीं है तो भगाता रहेगा भगाता रहेगा। आप एक रिलेशनशिप में गए, फिर आपको लगेगा शायद इसमें कुछ अच्छा हो जाए मेरे साथ, फिर दूसरे में गए, फिर तीसरे में गए, कुछ अच्छा हो नहीं रहा है, फिर आपका मन किया मैं नहीं जाऊंगा, फिर आपको लेके फिर भी जाएगा वो, आप उससे भाग नहीं सकते।
अच्छा, भाग नहीं सकते। तो इसकी क्या रेमेडी होगी राहु की?
सबसे ज़बरदस्त इनफैक्ट राहु, शनि और मंगल तीनों की एक ज़बरदस्त रेमेडी है, विच इज़ हनुमान चालीसा, ठीक है।
तीनों की। हाँ, हनुमान चालीसा।
क्योंकि राहु का एक और चीज़ क्या है कि राहु ना चाहे अच्छा हो कुंडली में चाहे बुरा हो, आपको डर बहुत देगा, ठीक है, कि आपको ना ऐसा लगेगा कि जैसे रोड पे कुत्ता जा रहा है मुझे काट लेगा, ठीक है, किसी को कोविड हुआ मुझे भी हो जाएगा, किसी को ट्यूबरकुलोसिस है मुझे भी हो जाएगा।
अच्छा, मुझे काटेगा,
तो आप ना हमेशा एक्सट्रीम में सोचेंगे।
डर डर बैठा रहेगा दिल में एक।
हाँ, और 99% टाइम जो वो आपका डर है वो कभी फलित नहीं होगा, मतलब वो आपके मन में है, आप सोचते रहे सोच रहे हैं सोच रहे हैं कि मेरे साथ ऐसा कुछ बुरा होने वाला है।
अच्छा,
राहु इनफैक्ट ना एक फॉल्स सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस भी देता है, क्योंकि मैंने कहा केतु जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा था उस चीज़ को जिसमें कि आप ऑलरेडी पारंगत हैं, जहाँ राइट, तो वहाँ जो कॉन्फिडेंस है वो तो सही का कॉन्फिडेंस है, आप, आपने किया हुआ है वो चीज़।
ओके, पारंगत है। हम्म।
राहु तो इस जन्म में आप कर रहे हैं, लेकिन उसमें इल्यूजन क्योंकि माया का कारक है ना, तो आपको ये दुनिया को दिखाना पड़ता है कि भाई मैं कॉन्फिडेंट हूँ।
तो बहुत सारे पॉलिटिशियंस का राहु बहुत मजबूत होता है,
अंदर कुछ है नहीं लेकिन दिखा रहे हैं कि सब कुछ है।
कंट्रोवर्शियल, लेकिन मतलब टिपिकली उनका बहुत, क्योंकि अगर आपको एक लार्ज मास के साथ कनेक्ट करना है तो राहु अच्छा होना चाहिए, नहीं तो नहीं कर पाएंगे आप, ठीक है, because you can not just be very straight forward और लाइफ में आप आगे नहीं जा सकते।
हम्म।
डिप्लोमेटिक होना है तो वो डिप्लोमेसी में जो एक नेगोशिएशन का कारक है वो मरकरी है, उसके ऊपर ही बात करेंगे, लेकिन उसमें राहु बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि बहुत फास्ट थिंकिंग प्लैनेट होता है राहु।
हम्म। ओके।
तो आप ना ऑन द फ्लाई आप ये सोच सकते हैं कि ये मेरे लिए अच्छा है, मेरे लिए बुरा है, लेकिन हो सकता है कि उसमें अगर गड़बड़ है तो आपको फंसा देगा।
तो आप मुझे फटाफट से राहु की एक तो ये हमारी हो गई हनुमान चालीसा, ये आपने बोला शनि मंगल राहु तीनों लिए,
हनुमान चालीसा, ठीक है, मंगल और राहु तीनों के लिए, क्योंकि हनुमान जी का क्या है कि सबसे पहले ना आपको वो डिटैच कर देंगे चीज़ों से, ठीक है। अगर आपको डर है तो वो डर नहीं रहेगा। You know, आप हनुमान चालीसा जो भी अगर रेगुलरली करेगा ना तो आपको उसको लाइफ में बहुत कॉन्फिडेंस रहेगा आगे, तो वो फॉल्स सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस को वो चेंज कर देते हैं कि ये मत करो, ठीक है।
ठीक है।
कहीं ना कहीं वो आपको इल्यूजन्स को आपके लाइफ से काटते जाएंगे, काटते जाएंगे और आपको अपने ऊपर एक आस्था जगा लेंगे वो।
हम्म हम्म।
तो वो आस्था अगर आपके अंदर है तो आप पीछे चीज़ों के पीछे नहीं भागेंगे फिर। दूसरा, शनि देव भी जो ना वो मेहनत करने की अगर आपके अंदर हिम्मत नहीं है या चाह नहीं है तो हनुमान जी उसको ठीक करते हैं। तीसरा, मंगल तो मतलब हनुमान जी मतलब काफ़ी क्लोजली रिलेटेड है उनके साथ, वो भी हम आगे जब मंगल के बारे में बात करेंगे। लेकिन इन तीनों प्लैनेट के लिए अगर आप हनुमान चालीसा रेगुलरली करते हैं, देखिए जब भी कोई भी रेमेडी आप करें ना तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि you stick with it. हाँ, मतलब आप डिसाइड करिए कि चालीस दिन में करूँगा तो चालीस दिन फिर आपको करना है।
रेगुलरली करना चाहिए,
आप एक ही, अब लोग कहते हैं कि एक सौ आठ बार करूँ कि दो सौ सोलह बार करूँ, it is not about that.
ठीक है।
आप ये कोशिश करिए कि आप रेगुलरली उसको करते रहिए। और दूसरी बात, हनुमान जी से जब भी रेमेडी मतलब जब भी कोई पूजा करिए तो कुछ मांगते रहिए उनसे, ठीक है, क्योंकि आप क्यों कर रहे हैं ये बहुत आपके मन में वो पता होना चाहिए कि मैं इस कारण से कर रहा हूँ।
अच्छा।
मेरा एक दोस्त है, मतलब उसका शनि फर्स्ट हाउस में है, ठीक है, तो कुछ भी उसके साथ बुरा होगा ना तो भगवान को बोलेगा भगवान आप मेरे साथ बुरा किए हैं, अब आपको कंपनसेट करना पड़ेगा। तो भले ही मजाक की बात है, लेकिन आपको भी ऐसे ही कभी सोचना पड़ेगा कि अगर आप क्यों कर रहे हैं कोई भी रेमेडी, राइट, वो चाह अपने मन में, या तो अगर नहीं कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, भगवान आपको स्पिरिचुअलिटी के पाथ पे लेके जाएंगे, अच्छा इंसान बनाएंगे, वो भी करेंगे।
हम्म।
लेकिन अगर किसी कारण से कर रहे हैं तो उस कारण को ध्यान में रख के तब हनुमान जी से मांगते रहिए।
अच्छा, तो भगवान को भी एटलीस्ट बताना पड़ता है मुझे ये चीज़ चाहिए।
प्रायोरिटी क्लियर होना चाहिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
<laughs> ठीक है।
लेकिन अगेन अगर आप रेगुलरली नहीं कर रहे हैं, या फिर आप जैसे मैं अभी आई थिंक मुझे सवा तीन महीने हो गए हनुमान चालीसा करते हुए, तो मैंने डिसाइड किया कि मैं नॉनवेज नहीं खाऊंगा या सेलिबेसी का पालन करूंगा, जो भी चीज़ें कुछ है तो उन नियमों का अगर आप पालन कर सकते हैं तो और अच्छा।
अच्छा।
लेकिन ये तो करिए कि आप रेगुलरली तो करिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
ओके। अच्छा, तो हमारा केतु बचा है अभी।
राहु जैसे मैंने कहा फंसाएगा, ठीक है, आप इल्यूजन के पीछे भागे, माया के पीछे भागे, आपको लगा कि अब ये नौकरी मिली ज़िंदगी बदल जाएगी, तो या मैंने धंधा ये शुरू किया तो मेरी ज़िंदगी बदल जाएगी, या इससे दोस्ती हुई मेरी ज़िंदगी बदल जाएगी, वो नहीं हुआ, वो राहु ने नहीं होने दिया।
हम्म।
तो फिर जब आप थक हार करके आप अपने अंदर जाएंगे ना, वो केतु है, कि अच्छा ये जो तुम बाहर जहाँ भाग रहे थे ना वहाँ नहीं जाना था। जैसे मान लीजिए राहु सातवें घर में था किसी का, रिलेशनशिप का हाउस होता है, तो रिलेशनशिप में बेचारा भागा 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 कुछ नहीं मिला, तो फिर केतु कहता है भाई रिलेशनशिप में कुछ नहीं रखा है तुमको ना, मतलब पहले अपने आप को उस लायक बनाओ।
अपने आप से रिलेशनशिप अच्छा करो।
क्योंकि केतु अगर राहु सेवन्थ में तो केतु फर्स्ट में होगा, फर्स्ट हाउस इंसान का खुद का घर होता है, सेवन्थ हाउस रिलेशनशिप का होता है, तो केतु आपको उस टाइम में बचाएगा।
हम्म।
बट डिफरेंस इसमें यही है कि आप राहु भागना आपको राहु के पीछे ही है। आप ऐसा नहीं है कि आप बोलें कि अच्छा जहाँ केतु है ना मैं वहाँ ज़्यादा फोकस करूँगा, कि केतु मान लीजिए किसी का नाइन्थ हाउस में करने ही नहीं देगा, और आप कर भी नहीं सकते।
वो राहु करने ही नहीं देगा।
मतलब इतना धैर्य, जैसे कुंडली के ऊपर कौन जा पाया है, जो लोग बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हैं, जिनके जिनको आप देखते हैं कि जो बहुत ज़्यादा साधना करते हैं, वो कुंडली के ऊपर जा पाए।
हम्म।
एक और चीज़ बताता हूँ, मतलब विच इज़ इंपॉर्टेंट, कि राहु अगर शुक्र के साथ अगर है तो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम देता है, पैसा खूब देगा, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम देगा, तो दुर्गा जी की पूजा करिए।
हम्म। अच्छा।
स्पेसिफिकली अगर मान लीजिए राहु से रिलेटेड ना आपको औरतों से मतलब फीमेल से प्रॉब्लम्स आ रही हैं, या लड़की हो तो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रहा है, तो दुर्गा जी की पूजा करिए, तो वो कंट्रोल कर पाते हैं राहु को।
हम्म।
हनुमान जी भी कंट्रोल कर पाते हैं राहु को। तो कहीं ना कहीं ना आपकी सोचने की क्षमता जो है बढ़ जाती है, समझने की क्षमता बढ़ जाती है।
अच्छा। अच्छा।
राहु अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देगा, क्योंकि राहु जब भी अगर मान लीजिए प्रोमिनेंट रहेगा कुंडली में या उसका टाइम पीरियड चलेगा तो बहुत स्ट्रेस देगा। तो स्ट्रेस के लिए अश्वगंधा या तो खाइए या नहीं तो मेडिटेशन करिए।
अच्छा। ओके।
मेडिटेशन करने से दो प्लैनेट में आपको हेल्प मिलेगा, राहु में और शनि में, क्योंकि दोनों का काम ही है। मतलब एक तो बहुत सिमिलर है in terms of the kind of result that they give you, और शनिदेव भी ऐसा नहीं है, बहुत ऊपर तक भी लेके जाते हैं। लेकिन अगर स्ट्रेस दे रहे हैं तो आप मेडिटेशन करिए, योगा करिए, उससे बहुत फायदा होगा।
आप केतु का बता रहे थे, केतु की रेमेडीज भी बता दो आप।
तो केतु में बहुत सिंपल है कि आप किसी न किसी प्रकार से आप स्पिरिचुअलिटी की तरफ आपको जाना पड़ेगा, आपको अंतर्मन होना पड़ेगा।
ओके।
उसके अलावा या तो गणेश भगवान की आप पूजा कर सकते हैं तो भी आपको केतु से रिलेटेड जो है वो अच्छे रिजल्ट मिलेंगे।
ठीक है।
लेकिन अदरवाइज अगर आप दुनिया में अगर आप घूमना चाहते हैं, मतलब आपको कलयुग का आनंद अगर लेना है, तो केतु को ज़्यादा मजबूत करने की ज़रूरत नहीं है।
अच्छा।
हाँ, मतलब और इसीलिए उसका रेमेडी मैं ज़्यादा खुल के बोल नहीं रहा, मतलब क्योंकि ये समझना हमको ज़रूरी है कि हमको चाहिए क्या, be very clear about it.
हाँ। अच्छा।
Otherwise get into spirituality, Ketu मजबूत होता जाएगा आपका
अच्छा। केतु मतलब अगर आप थोड़ा सा वैराग्य और वो करने की कोशिश करेंगे तो केतु अपने आप स्ट्रांग होता है।
हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट। लेकिन अगर फिर भी रेमेडी अगर मान लीजिए किसी को ऐसा लगता है कि लाइफ में केतु की दशा चली बहुत प्रॉब्लम है,
तो मेरे हिसाब से तो केतु फिर स्ट्रांग करना ही नहीं चाहिए, लोग सब अपना वैराग्य वैराग्य अपना के चले जाएंगे।
पर किसी को चाहिए ना, जैसे आप जब भी आपको लाइफ में तकलीफ होगी, जैसे शनि की जब हम बात कर रहे थे, शनि की जब साढ़े साती आती है तो शनि के दिए हुए कुछ दुख ऐसे हैं जो कि आपको अकेले भुगतने हैं।
अच्छा।
उस टाइम कौन काम आएगा? उस टाइम केतु काम आएगा, क्योंकि फिर आपको मन करता है कि यार स्पिरिचुअलिटी मतलब थोड़ा अकेले रहूँ, तब आप समाज को ना बहुत अलग तरीके से देख पा, देख पाते हैं कि रिलेशनशिप भी किसी काम का नहीं है, कुछ भी किसी काम का नहीं।
केतु कहाँ है? अच्छा। आप केतु की एक रेमेडी बता रहे थे।
कुत्ते को खाना खिलाए, वो राहु के लिए भी हेल्प करेगा, केतु के लिए भी हेल्प करेगा, आपका इंट्यूशन भी अच्छा करेगा। इंट्यूशन अगर आपका अच्छा हुआ तो क्या मतलब है कि अगर जब भी आपको माया कुछ मिलेगी ज़िंदगी में तो आप समझ पाएंगे कि मेरे लिए अच्छा है या नहीं है, मुझे इस चीज़ के पीछे भागना है या नहीं भागना है।
ओके। तो हमारे चार प्लेनेट हो गए सर, हमारे पांच और बचे हैं।
बिल्कुल। अब हम बात करेंगे पहले मंगल की बात। तो अगर सर हम मंगल की बात करें तो Mangal is all about problem solving. तो उनके साथ जो अवतार जुड़े हुए हैं, भगवान नरसिंह अवतार जो विष्णु भगवान का था वो जुड़े हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म।
उन्होंने क्या किया था, प्रहलाद की रक्षा की थी। अब वो हिरण्यकश्यप जो था उसके बारे में कहा जाता है कि ना दिन में मार सकते हैं, ना रात में, ना अंदर ना बाहर, व्हाटएवर।
रक्षा करी थी। हम्म हम्म।
तो अब वो उसमें भी उन्होंने सॉल्व कर दिया कि फिर इसको कैसे मार सकते हैं।
ठीक है।
तो मार्स वही है, मंगल वही है कि आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग की एबिलिटी है।
अच्छा।
दूसरा और क्या है वो कि आप कौन सा प्रॉब्लम चूज़ करते हैं ख़त्म करने के लिए, वही मंगल दिखाता है।
अच्छा।
जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए अभी रोड पे आ रहे थे और किसी का एक्सीडेंट हुआ, तो अगर आपकी मान लीजिए दस लाख की गाड़ी है और आपको पता है कि दस हज़ार रुपये इसको दे करके आप वो प्रॉब्लम जो है निपटा सकते हैं, दूसरा इंसान क्या करेगा, वो कहीं खड़े होकर के उसके साथ झगड़ा करना लगेगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो डिसाइड करना कि मैं इस झगड़े में पढ़ूँ या नहीं पढ़ूँ, वो भी मंगल है।
अच्छा, मतलब दिमाग सही जगह पे रखे।
हाँ, अगेन प्रायोरिटी सेट है आपकी वहाँ पे भी कि भाई मुझे इस झगड़े में नहीं पड़ना, मैं कुछ और करूँगा, राइट।
हम्म। हम्म।
या मुझे ये वाला प्रॉब्लम नहीं सॉल्व। कुछ लोगों को क्या करेंगे ना, वो एग्जाम में जाएंगे लिखने के लिए, वो एक ही क्वेश्चन में अटक जाएंगे, उसी को सॉल्व करते रहेंगे।
हम्म।
तीन तीन घंटे का पेपर था, डेढ़ घंटे तक वही सॉल्व कर रहे हैं, तो मंगल खराब है।
हम्म। हम्म। ओके।
तो वो समझ पाना कि मुझे किस चीज़ को सॉल्व करना है या नहीं करना, दैट इज़ मंगल।
ठीक है।
अपने राइट्स के लिए लड़ पाना वो भी मंगल है, क्योंकि मंगल जो है वो जनरल को रिप्रेजेंट करता है।
ठीक।
तो अपने चीज़ों की रक्षा कर पाना, अपने परिवार वालों की रक्षा कर पाना, अपने सामान की रक्षा कर पाना, वो मंगल रिप्रेजेंट करता है।
ओके।
रिस्क लेने की एबिलिटी अगर आपके अंदर है तो अच्छा मंगल है, रिस्क लेने की एबिलिटी नहीं है तो मंगल अच्छा नहीं है। उसके अलावा कई बार क्या होता है ना कि हम लाइफ में कुछ ऐसा प्रॉब्लम सॉल्व करने लगते हैं जो हमको नहीं करना चाहिए।
जी।
फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपका कोई दोस्त है, तो उस दोस्त के लाइफ में कुछ प्रॉब्लम आया तो आप सॉल्व करें, अच्छी बात है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो।
हम्म।
लेकिन अगर आप इस नेचर से किसी का प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए गए हैं कि यार ये लड़की ना या ये लड़का, इसको अगर इसको इसके लाइफ में दुख है मैं ठीक कर दूंगा, तो शायद इसके इसका मेरे साथ रिलेशनशिप हो जाए, तो उस मंशा ठीक नहीं है तो क्या हुआ कि आपको उसके दुख से प्यार हुआ, उसको आपके दुख सॉल्व करने से प्यार हुआ, जब उसका दुख खत्म हो जाएगा तो वो आपके लाइफ से चला जाएगा।
अगर आपकी मंशा ठीक नहीं है।
तो आइडेंटिफाई कि क्या प्रॉब्लम सॉल्व करना है, रिस्क लेना है लाइफ में, और मेटिकुलसली, मतलब आपका कोई काम है ना तो उसको ईमानदारी से निभाते रहिए, दैट इज़ मंगल।
हम्म। और इसको स्ट्रॉन्ग कैसे किया जाए मंगल को?
मतलब हनुमान चालीसा,
हनुमान चालीसा इसका भी आपने बता दिया था।
और आप दिल से किसी को बोलिए हनुमान चालीसा, ब्रह्मचर्य का पालन करना, किसी को गाली नहीं देना, किसी से फालतू में झगड़ा नहीं करना, all those things will in fact आप देखिएगा जिनका भी मंगल खराब होगा ना, वो बेवजह में झगड़ा करेंगे, बेवजह में उनको मज़ा आता है झगड़ा करने में।
हम्म। अच्छा।
किसी के ऊपर चिल्लाए नहीं, किसी को चार गालियाँ नहीं दी तो उनको मज़ा, मतलब लाइफ में मज़ा नहीं आएगा।
अच्छा, तुम
मंगल का सबसे एक्सट्रीम जो है एग्जाम्पल उसे हम समझ जाएंगे, विच इज़ कि मंगल सर्जन को भी रिप्रेजेंट करता है और मंगल जो छुरा चला के किसी को जिसका मर्डर करता है उसको भी मंगल ही रिप्रेजेंट करेगा।
अच्छा,
तो मंगल अगर ख़राब है कुंडली में तो आपके थ्रू किसी को हानि होगी, और मंगल अगर अच्छा है तो आपके थ्रू किसी का मतलब जो है सर्ज, सर्जरी भी होगी किसी की, दैट इज़ मंगल।
सर्जरी भी होगी।
तो वहाँ दोनों जगह आप प्रॉब्लम ही सॉल्व कर रहे हैं।
ठीक है। तो इसको कैसे ठीक किया जाए मंगल को अगर आपका ख़राब है तो?
जैसे मैंने कहा कि हनुमान चालीसा का पाठ करिए, मतलब शनि के लिए, राहु के लिए और मंगल के लिए, तीनों के लिए ही हनुमान।
हनुमान चालीसा के अलावा। ठीक है। तो अब मंगल के बाद हमारा कौन सा प्लेनेट हुआ?
अब हम बात करेंगे सर वीनस के बारे में। तो वीनस या शुक्र जो है वो रिप्रेजेंट करता है कि मैं लाइफ में चॉइसेस जो बना रहा हूँ वो मैं लॉन्ग टर्म को देख के बना रहा हूँ या फिर शॉर्ट टर्म को देख के बना रहा हूँ।
हम्म। अच्छा।
विच मीन्स कि अगर मान लीजिए आज आपके पास ऑप्शन हो कि आपके पास दस लाख रुपए हैं, राइट, वो दस लाख रुपए आप खर्च कर दीजिए कपड़े खरीदने में, शराब पीने में, या बस पर्सनल ग्रेटिफिकेशन के लिए जो कि इमीडिएट है, अगर आप लग्जरीज में खर्च कर दिया या फिर ऐसी चीज़ों में खर्च किया जैसा कि ना आनंद आपको अभी तुरंत के तुरंत मिल जाए, भविष्य किसने देखा है, तो शुक्र कहीं ना कहीं गड़बड़ है।
हम्म। लग्जरीज में खर्च कर दिया। हम्म। ओके।
या फिर जैसे मान लीजिए आपको लगता है कि अगर मैं ज़िंदगी में अगला तीन साल अपना दूँ पढ़ाई करने के लिए, तो मेरी ज़िंदगी जो है शायद मैं आईएएस ऑफिसर बन जाऊँ या फिर मैं मुझे अच्छी नौकरी मिल जाए या मेरा खुद का बिजनेस हो जाए, तो that is an indication of good Shukra.
अच्छा।
जहाँ पर कि आप सोच रहे हो ना कि मतलब लॉन्ग टर्म में अच्छा रिजल्ट मिलेगा तो मैं आज को सेक्रीफाइस करने को रेडी हूँ।
हम्म।
ऑन द अदर हैंड अगर आपको लगता है कि आज मैं अपने बॉयफ्रेंड के साथ टाइम स्पेंड कर लूँ या गर्लफ्रेंड के साथ टाइम स्पेंड कर लूँ, ये मज़ा है, राइट, तो अगर आपका ध्यान वहाँ पे है तो कुछ ना कुछ गड़बड़ है। क्योंकि वीनस वो चॉइसेस को ही रिप्रेजेंट करता है कि आपके पास ज़िंदगी में हमेशा, देखिए life is always about choices, right, कि या, या तो ये करो या ये करो।
दो चॉइस हैं।
तो अगर आपने वो चूज़ किया जिसमें आपको लगता है इमीडिएट रिजल्ट मिला है, बाद वाला शायद ना मिले। या जैसे मान लीजिए आपको लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में है, सॉरी लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप, तो आपको लगता है यार कि अब वो वापस आएगा या नहीं आएगी, अभी जो कोई दूसरा मिल रहा है इसके साथ अगर मैं रिलेशनशिप में चला जाऊँ या चली जाऊँ तो मेरा लाइफ सेट है, तो वीनस कहीं ना कहीं गड़बड़ है।
हम्म। आएगी नहीं आएगी। हाँ। अच्छा।
अगर आप एक चीज़ में स्टिक कर पाते हैं, आपने एक रिलेशनशिप चूज़ किया, आप लंबे टाइम तक आपका वही चला, आप अपने पार्टनर के साथ संतुष्ट हैं, आपका पार्टनर भी आपके साथ संतुष्ट है, तो वीनस अच्छा है, नहीं तो अच्छा नहीं है।
हम्म। ओके।
ऑन द अदर हैंड जो आपकी ज़िंदगी में महिलाएं हैं, इंक्लूडिंग योर मदर, वाइफ हो गई, मदर हो गई, बेटी हो गई, कोई फ्रेंड हो गई, उनके साथ अगर आपका रिलेशनशिप अच्छा चलता है, मान लीजिए आपकी फीमेल बॉस है, उनके साथ भी आपका रिलेशनशिप अच्छा है, कुछ झगड़ा नहीं है, या फीमेल्स के साथ आपको कोई उनकी वजह से कोई दिक्कत नहीं आ रहा है, तो भी शुक्र जो है वो कुंडली में अच्छा है।
शुक्र हमारा अच्छा है। तो इसकी क्या, अगर हम आ, खराब चल रहा है और अच्छा करना हो तो कैसे करें?
तो बिल्कुल इसका पहले तो ये देख लेते हैं कि बिल्कुल अगर ऑपोजिट हो रहा है, जैसे मैंने कहा कि आप शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप को फेवर कर रहे हैं, वन नाइट स्टैंड्स कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो है शुक्र आपका गड़बड़ है, या ग्रेटिफिकेशन आपको चाहिए, इमीडिएट चाहिए, उसके लिए आप कर रहे हैं।
हाँ। हम्म। खराब है। हम्म हम्म।
लेकिन अगर मान लीजिए शुक्र आपको फिर दिखता है कि हाँ ये कुछ ना कुछ तो यहाँ गड़बड़ निकला, तो आप दो तीन चीज़ें कर सकते हैं।
हम्म।
सबसे पहला, आप किसी ऐसी महिला की हेल्प करें जो कि सही में परेशानी में, ठीक है, मतलब कोई विधवा हो या फिर मतलब यंग एज में मान लीजिए कोई विधवा हो गई या फिर किसी का पति जो है उसको छोड़ चुका है, आपने निस्वार्थ भावना से, अगेन you know not because कि आपको उनसे कुछ चाहिए, अगर आप उनकी हेल्प करते हैं डेफिनेटली शुक्र अच्छा होगा।
ओ अच्छा।
किसी के रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रहा है तो वहाँ आप उस रिलेशनशिप को जोड़ने की कोशिश करिए, कैची नहीं बनी है वहाँ पे, तो भी आपका शुक्र जो है वो अच्छा होगा।
सॉल्व करवा दो। अच्छा।
बिल्कुल अपोजिट करेंगे तो बिल्कुल आपके साथ भी अपोजिट होगा।
अच्छा।
दुर्गा जी की अगर पूजा कर सकते हैं, स्पेशली जैसे मैंने कहा कि राहु और शुक्र का कोई कॉम्बिनेशन बने कुंडली में, दुर्गा माता की पूजा करिए तो भी आपका शुक्र जो है वो आपको अच्छे रिजल्ट देगा।
तो फिर हमारा आ गया अगला प्लेनेट मरकरी।
अब है मरकरी, बुध। अब ये जो चॉइसेस जब आप करेंगे शुक्र के थ्रू, उन चॉइसेस को करने के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए, तो वो चाहिए इन्फॉर्मेशन, और फिर इन, उस इन्फॉर्मेशन को एनालाइज करने की एबिलिटी आपको चाहिए स्किल, तब आप कॉन्फिडेंस डेवलप करेंगे।
हम्म। जी। ठीक है।
आपको चाहिए कम्युनिकेशन की एबिलिटी, तभी तो आप इन्फॉर्मेशन लोगों से प्राप्त कर पाएंगे।
वो सारी चीज़ें को कौन रिप्रेजेंट करता है? वो मरकरी रिप्रेजेंट करता है कि आपके आसपास जो इन्फॉर्मेशन है, जैसे मान लीजिए मैं ये रखा है तो मैं बेस्ट इसका यूटिलाइजेशन में क्या कर सकता हूँ, ठीक है।
मरकरी। अच्छा।
आज कोई प्रॉब्लम था, मंगल जो रिप्रेजेंट करता है, उसको सॉल्व करने के लिए हो सकता है कि जैसे सर्जन है, वो उसके हाथ में वो जो जब वो छुरी गई तो उसको उसको पता है कि इससे मुझे सर्जरी करनी है, लेकिन वो समझ पाना कि इससे मुझे करना है, that is mercury. कि इन्फॉर्मेशन को आप कैसे गैदर करते हैं और उसके बेसिस पे आप लाइफ में क्या चॉइसेस करते हैं, that is those choices are Venus, but वो इन्फॉर्मेशन को समझ पाना, उसको एनालाइज करना पाना, that is Mercury, that is one indication.
ओके। okay, ठीक है।
दूसरा, अगर बचपन से आप बोलने में अच्छे हैं, बोली जो निकलती है वो जुपिटर है, लेकिन जो स्पीच आज मैं और आप बात कर रहे हैं, और अगर आपको लगता है कि मेरा कम्युनिकेशन स्किल अच्छा है तो मरकरी अच्छा है।
अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
अगर बोलने में ही आप लेट थे, जैसे कुछ लोग ना थोड़ा लेट बोलना शुरू करते हैं, तो कहीं ना कहीं बचपन में मरकरी ख़राब है, over a period of time अच्छा होगा।
हम्म हम्म। okay.
कुछ लोग पढ़ने में बहुत अच्छे होंगे बट मार्क्स जो आएंगे वो कम आएंगे, तो मरकरी ख़राब है।
अच्छा। अच्छा।
कुछ लोग पढ़ने में अच्छे नहीं होंगे लेकिन मार्क्स उनके अच्छे आ जाएंगे तो मरकरी अच्छा है,
अच्छा, मतलब नहीं भी पढ़ेंगे तो भी मार्क्स आ जाते हैं उनके।
ठीक ठाक आ जाते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे क्योंकि ग्रास्प करने की एबिलिटी जो है उनकी बहुत ज़्यादा अच्छी है।
हाँ। जल्दी सीख जाते हैं।
या फिर अगर मान लीजिए कि कोई जो है उनके अंदर ना बचपना है, बचपना मतलब चालीस साल के हो गए लेकिन फिर भी ना ऐसा खेलते कूदते रहेंगे, मस्ती करेंगे, लोगों को हंसाएंगे, तो वो एबिलिटी भी मरकरी देता है।
हाँ हाँ हाँ।
आपको मिमिक्री की अच्छी एबिलिटी है, मरकरी अच्छा है।
अच्छा।
किसी भी अच्छे एक्टर के लिए ज़रूरी है कि मरकरी अच्छा हो, कि मरकरी एक्टिंग को भी हम वीनस के साथ एसोसिएट करते हैं।
ओके।
वीनस आपको चार्मिंग बनाता है, मरकरी आपको अच्छी एक्टिंग स्किल देता है। वो बहुत सटल डिफरेंस है उनके बीच में।
एक्टिंग सिखाता है।
जैसे मैंने कहा कम्युनिकेशन हो गया। अगर आपको लाइफ में कभी ना कभी कोई ना कोई डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम आया, विदेश जाने वाले थे, आपका पासपोर्ट नहीं आया, वीज़ा नहीं लगा, कुछ नहीं हुआ, तो वो, या आपको घर खरीदने जाने थे वहाँ डॉक्यूमेंटेशन का कोई प्रॉब्लम आया, तो मरकरी कुंडली में कहीं ना कहीं गड़बड़ है।
हाँ। वीज़ा नहीं लगा, गड़बड़ है।
तो मरकरी को अगर ठीक करना है तो जो मेल फीमेल और थर्ड जेंडर जो होता है, आप उनकी हेल्प करिए, ठीक है।
ठीक है।
और सबसे बड़ी बात, कोई भी रेमेडी आप करेंगे ना, भगवान अगर परेशानी देंगे तो समाधान भी, जैसे मान लीजिए खुद ही कोई ना कोई सामने से चल के आपके पास आ जाएगा कि भाई पैसा दे दे या कुछ दे दे, तो उनको हरे कलर की साड़ी दे दीजिए, ठीक है, या किसी तरह का उनके लिए दान कर दीजिए, उनको पैसे दे दीजिए, राइट, हरी पत्ती मतलब।
खुद ही देंगे। ओके।
तो आप अगर उनको उनके लिए कुछ कनेक्ट करेंगे तो आपके लिए भी अच्छा होगा, because mercury उस न्यूट्रल जेंडर को जो है रिप्रेजेंट करता है।
ठीक है।
दूसरा उसके अलावा हो गया विष्णु सहस्त्रनाम।
विष्णु सहस्त्रनाम।
सहस्त्रनाम अगर आप उसका भी पाठ करते हैं, क्योंकि ये जो पूरी दुनिया है ना वो विष्णु जी के सब सब कुछ वही कर रहे हैं, तो जो बारह राशियाँ हैं वो भी उन्हीं के शरीर का वो है।
विष्णु जी चला रहे हैं।
तो अगर विष्णु सहस्त्रनाम भी करते हैं तो भी आपको मरकरी से रिलेटेड जो लाइफ में परेशानी है वो सॉल्व हो जाएगा।
ठीक है।
मरकरी का एक और इंपॉर्टेंट इंडिकेशन क्या है सर, कि लाइफ में जो हम प्रैक्टिकल चीज़ें होती हैं, आप एयरपोर्ट में लाइन लगे हुए हैं और वहाँ देखा आपने कि मेरे भाई मेरी टिकट जो है सॉरी डिले हो जाएगा, तो आपने दिमाग लगाया कि यार ये मेरा फ्लाइट छूट जाएगा, तो वो मरकरी है।
हम्म।
मतलब जुगाड़ करके, जो हमारे बिहार में बहुत फेमस है, वो जुगाड़ लगा करके लाइफ में चीज़ों कर पाना, that is through Mercury.
Mercury, तो इसको स्ट्रॉन्ग कैसे किया जाए अगर ये गड़बड़ चल रहा है तो?
वही मैंने कहा आपको कि सबसे पहले बच्चों को खिलौना दे दीजिए, क्योंकि मरकरी बच्चों को रिप्रेजेंट करता है।
तो गरीब बच्चों को खिलौने देने, मतलब ऐसा नहीं कि मैं अपने घर में बच्चों को ही खिलौने ला ला के दे रहा हूँ तो मर अच्छा।
देखिए इंप्रूवमेंट उससे भी होगा, बट ग्रेटिफिकेशन ज़्यादा किसको मिलेगा?
छोटे जो गरीब बच्चे हैं।
जिसको कोई कुछ नहीं देता ना, मतलब आप सोच के रखिए, जैसे कि आप किसी के लिए भी, जैसे शनि के केस में, सॉरी पीछे जा रहा हूँ, कैब में आप ट्रैवल करते हैं, उस कैब ड्राइवर को दो सौ रुपये आप एक्स्ट्रा दे देंगे तो आपका कुछ नहीं जाएगा, बट वो जो सरप्राइज का एलिमेंट आप उसकी ज़िंदगी में लेके आए, शायद दो सौ रुपये लेकर के अपने बच्चे के लिए मिठाई लेकर के जाएगा, वो कर्म का चेन आपके ऊपर मतलब अलग तरीके से आता है।
हम्म। हम्म। अलग तरीके से आएगा, जिसको ज़रूरत है उस वो दिल से दुआ देगा आपको कि मुझे कुछ मिल गया,
और जुपिटर एग्जैक्टली हाँ, मतलब और आपने भी ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ ये रिजल्ट चाहिए इसलिए नहीं आपने दान किया है, क्योंकि आपको अच्छा लगता है, वो हैबिट बना लीजिए दान करने का, तो अगर आप वो करेंगे तो फायदा हुआ।
रिजल्ट चाहिए। जी।
दूसरा विष्णु सहस्त्रनाम करेंगे तो over a long period of time आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा ये।
ठीक।
तीसरा जैसे मैंने कहा जो न्यूट्रल जेंडर के लोग हैं उनके लिए कुछ करिए, क्योंकि वैसे भी कहते हैं हमारे समाज में तो कि उनका आशीर्वाद मिले तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि वो आपके ना ये मरकरी क्या करता है लाइफ में कहीं ना कहीं से कोई रास्ता निकालेगा हमेशा, तो वो आप कहीं फंसे हुए हैं वो रास्ता मिल जाए, ज़िंदगी वही है, तो इसलिए उनके लिए कुछ करना चाहिए।
हम्म। बहुत बढ़िया है। हाँ। बिल्कुल। ठीक है, तो हमारा अगला प्लेनेट जुपिटर।
अब बचे शायद जुपिटर और चंद्रमा। तो जुपिटर अभी तक हमने जब भी आपने बोला कि कोई प्लैनेट का मैंने परेशानी बताया, आपने बोला कि रेमेडी क्या है, तो that remedy will come to you और not come to you अगर जुपिटर जो है कुंडली में अच्छा है। ठीक है, आपके कुंडली में अगर जुपिटर अच्छा नहीं है तो रेमेडीज आपको मिलेंगे ही नहीं,
अच्छा, मिलेंगे ही नहीं, मतलब क्या मतलब?
गलत रेमेडी मिलेंगे या आप कर ही नहीं पाएंगे।
अच्छा। अच्छा।
तो वो गुरु का आशीर्वाद आपकी ज़िंदगी में है या नहीं, वो भगवान का आशीर्वाद आपकी ज़िंदगी में है या नहीं, that is represented by Jupiter.
Okay.
आपको एस्ट्रोलॉजर जो मिलेगा वो भी बेकार मिल जाएगा, रेमेडी वही बता रहा है।
क्योंकि रेमेडी तो वही बताएगा।
तो उसके खुद के कर्म ही अच्छे नहीं हैं। आपको जो गुरु मिले वो अगर आपके गुरु अच्छे हैं या आपका गुरु के प्रति बहुत आदर है, बचपन से कुछ लोग होंगे ना वो टीचर के बहुत फेवरेट होते हैं, बढ़ते जाएंगे बढ़ते जाएंगे ना उनको कोई ना कोई टीचर होगा जो बहुत पसंद करेगा।
हम्म। हाँ। हाँ।
घर में बड़े बुजुर्ग जो होंगे वो किसी एक को बहुत पसंद करेंगे, तो जुपिटर अच्छा है आपका। अगर आपका, आप जिस भी रिलीजन में हो, आप हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख ईसाई, कुछ भी आपका रिलीजन हो, अगर उस रिलीजन में आपकी आस्था एकदम भरपूर है तो जुपिटर अच्छा है, क्योंकि वो आस्था क्या किस चीज़ में हेल्प करता है, लाइफ में जब भी दुख या परेशानी आएगी ना तो हम सब ऊपर ही देखते हैं, भगवान की तरफ देखते हैं आप, तो और जुपिटर उसी होप को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म।
शनिदेव जो है वो हमको बताते हैं कि ज़िंदगी में कुछ पाना अगर है तो उसके लिए मेहनत करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
बट अब जब आप मान लीजिए आपने मेहनत करना शुरू किया, तीन दिन किया, दस दिन किया, बीस दिन किया, कुछ मिला नहीं अभी तक, तो फिर होप बहुत ज़रूरी है। तो वो होप जो है वो जुपिटर है।
अच्छा, वो गुरु देते हैं।
तो इसीलिए सूर्य के साथ साथ, सूर्य क्योंकि पांचवें घर को रूल करता है तो बच्चे को के लिए सूर्य इंपॉर्टेंट है, लेकिन जुपिटर कुंडली में बच्चे का कारक है और बच्चा जो है वो आपका फ्यूचर है, आपका होप है वो कि मेरा बच्चा मेरे लिए कुछ करेगा।
अच्छा। ओके।
जुपिटर अगर कुंडली में मजबूत है तो आपके मोरल और एथिकल वैल्यूज जो हैं वो काफ़ी स्ट्रांग होंगे। शनिदेव अगर अच्छे हैं ना कुंडली में तो इंसान डर के किसी के साथ गलत नहीं कर, डर की वजह से कि अरे मैं करूंगा तो मेरे साथ भी गलत होगा।
अच्छा।
और जुपिटर या सूर्य किसी का अच्छा है
तो मॉरली इतना स्ट्रांग हो जाता है आदमी कि वो गलत नहीं कर सकता।
कि मैं गलत नहीं कर सकता, गलत नहीं करना चाहिए किसी के साथ, ठीक है। तो आज के समाज में अगर देखिए तो जुपिटर जिसका अच्छा होगा उसको इज्जत मिलता है। तो ऐसे कौन लोग होते हैं?
ओके।
प्रोफेसर्स होते हैं, काउंसलर्स होंगे, लोगों की परेशानी।
हम्म।
जुपिटर को समझना है तो एक और तरीका है कि अगर बचपन से ही लोग ना आपसे एडवाइस लेने के लिए आते हैं तो भी आपका जुपिटर अच्छा है, क्योंकि आप उनके लिए जुपिटर बने हुए हो, यानी गुरु या काउंसलर बने हुए आप उनके लिए।
हाँ, गुरु गुरु बने हुए हैं।
आपसे लोग एडवाइस दे करके आपको लगता है कि ना उनकी लाइफ में कुछ अच्छा हो जाता है, तो भी आप आपका जुपिटर जो है वो अच्छा है। अगर आपके थ्रू लोग कुछ सीख रहे हैं तो भी आपका जुपिटर जो है वो अच्छा है।
और अगर जुपिटर अच्छा नहीं है तो क्या करें?
बिल्कुल उल्टा होगा। जैसे मैंने हाँ, अगर अच्छा नहीं है तो सबसे पहली बात तो अगेन मैं हमेशा कहूँगा सेवा करने के लिए। तो अगर घर के अगल बगल कोई आश्रम है या आपको जब भी लाइफ में ना होपलेसनेस लगे, देखिए होप है तो कल हम सुबह उठेंगे, राइट।
हम्म।
अगर लाइफ में जब भी होपलेसनेस लगे यार कि अब तो कुछ नहीं होने वाला, मज़ा नहीं आ रहा है, ज़िंदगी कहाँ चल रही है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो अगल बगल कोई आश्रम ढूंढिए, कोई भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन ढूंढ लीजिए जिस भी रिलीजन में आपकी आस्था है, वहाँ जाकर के जाकर के लोगों की सेवा करना शुरू कर दीजिए।
हम्म।
शनिवार को किसी एक दिन तो लाइफ में आप ढूंढ सकते हैं जहाँ पर कि आप ये कर सकते हैं। एक तरीका ये हो गया। घर के आसपास कोई गवर्नमेंट स्कूल का टीचर हो, क्यों मैं गवर्नमेंट, क्योंकि टीचर जुपिटर है।
हाँ।
अब मान लीजिए वो प्रोफेसर है, उनकी सैलरी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, तो आप उनके लाइफ में क्या डिफरेंस लेकर आ पाएंगे।
बिल्कुल।
लेकिन वो जो गवर्नमेंट स्कूल में टीचर है शायद उनकी सैलरी अच्छी नहीं होगी, तो आप
आजकल तो सर गवर्नमेंट स्कूल के टीचरों की अच्छी सैलरी है।
तो मतलब कहने का मतलब ये कि जिस, जिसको ज़रूरत है, जो गरीब गुरु, तो उनको आप पढ़ने लिखने का कोई सामान दे दीजिए सो that वो जिनको पढ़ाते हैं उनके लिए फ़ायदा हो पाए, या उनको कुछ पैसे दे पाएँ आप, उनको दान में कुछ तो दे पाएँ, जैसे कि जुपिटर जो है वो आपका स्ट्रांग हो सकता है।
जो भी है, जो गरीब जो गरीब गुरु है। हम्म। स्ट्रांग हो
जब मैंने मंत्र उच्चारण का कहा था, आप कोई भी मंत्र का उच्चारण जब आप करते हैं तो जुपिटर ऑटोमेटिकली जो है वो स्ट्रांग होता है।
स्ट्रांग हो जाता है।
आप किसी भी भगवान की लगातार पूजा करते हैं तो भी आपका जुपिटर जो है वो लगातार स्ट्रांग होता है।
अच्छा, मंत्र कोई भी उच्चारण करे, जैसे ओम नमः शिवाय या तो तो भी गुरु अपने आप स्ट्रांग होता है।
कुछ भी करिए, कुछ भी, कुछ भी, कुछ भी, आप अपने धर्म के लिए, जो भी धर्म है आपका, right, there is no distinction, कोई भी धर्म है, उस धर्म के लिए आप कुछ भी करते हैं जुपिटर आपका स्ट्रांग होता है।
हम्म। ठीक है,
आपकी वजह से अगर आप काउंसलिंग में हैं, आपकी वजह से कोई भी आप किसी को एडवाइस दे पाते हैं, किसी को एजुकेशन के लिए एडवाइस दे पाते हैं, तो आपका जुपिटर अच्छा है या या अच्छा हो जाएगा। मतलब कर्म तो ऐसे ही काम करते हैं कि अगर आपको नहीं अच्छा मिला है तो आप वो काम करिए तो अच्छा हो जाएगा।
ठीक है। तो अब हमारा बचता है मून।
चंद्रमा बच गया। तो सर चंद्रमा जैसे सूर्य जो है वो पिता का कारक था, चंद्रमा जो है वो माता का कारक होता है।
हम्म हम्म।
तो अगर बचपन में आपको मदर से नूरिशमेंट मिला, मदर का प्यार मिला, तो कहीं ना कहीं चंद्रमा तो अच्छा मिला आपको।
ठीक है।
या फिर जैसे कुछ लोग ना माल न्यूट्रिशन हो जाते हैं, राइट, और वो बचपन से शुरू होता है, तो कहीं ना कहीं चंद्रमा तो गड़बड़ था। आपके मूड स्विंग्स बहुत खतरनाक होते हैं, मतलब ups and downs, ups and downs वो जो है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है, लड़का हो चाहे लड़की हो, तो भी चंद्रमा जो है कहीं ना कहीं गड़बड़ है।
हम्म।
क्योंकि चंद्रमा किस चीज़ को दर्शाता है, वो दर्शाता है कि भाई ज़िंदगी में सुख भी आएगा, दुख भी आएगा। आपको ना दोनों केसेस में जो है ना ज़्यादा सुख आया तो बहुत ज़्यादा खुशी दिखानी है, ना दुख आया तो बहुत ज़्यादा दुखी होना है। तो चंद्रमा उस चीज़ को दर्शाता है। तो लाइफ में जब भी अगर कोई परेशानी आती है और आप एकदम हताश हो जाते हैं, चंद्रमा गड़बड़ है, आप इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते, क्योंकि ये सुख दुख क्या है, इमोशंस ही हैं, एंगर भी उसी हिस्से में आता है। तो इमोशंस पे अगर आपको कोई कंट्रोल ही नहीं है, रह रह के आपको आंसू निकल जाते हैं, ज़िंदगी में कुछ भी परेशानी हुई आंसू निकल आया, या फिर कुछ भी आप नया करने जा रहे हैं, आपको सबसे पहले मन में आता है ये काम तो नहीं होगा, निगेटिविटी मन में आती है, तो भी चंद्रमा जो है कहीं ना कहीं गड़बड़ है।
वीक है।
मदर के साथ रिलेशनशिप अच्छे नहीं है, राइट, या अच्छे हैं भी तो भी दूर होकर के रहना पड़ रहा है, ठीक है, या फिर मदर क्योंकि उनको काम करना था या कुछ करना था जिसकी वजह से लाइफ में एबसेंट है फॉर सम रीज़न, तो उन सब चीज़ों से भी हम देखते हैं कि चंद्रमा जो है कहीं ना कहीं कुंडली में कुछ ना कुछ चंद्रमा से रिलेटेड कुछ परेशानी है।
हम्म। वीक है, परेशानी है।
और एक और चीज़ कि अगर आपको खाना फेंकने की आदत है या खाना बर्बाद करने की आदत है, तो भी आपका चंद्रमा जो है वो कुंडली में गड़बड़ है।
अच्छा। गड़बड़ है, तो इसको कैसे स्ट्रॉन्ग किया जाए?
सबसे सिंपल, अमावस्या और पूर्णिमा के दिन खाने का दान करिए, ठीक है।
अच्छा।
जस्ट Like सूर्य, मदर की सेवा करिए। कोई भी इंसान जो इमोशनली डाउन ट्रॉडन है, जिसकी हालत बहुत ख़राब है, उसके लिए आप कुछ कर सकते हैं तो करिए, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
कोई भी इंसान जिसको कि आपको लगता है कि इसको ना सिक्योरिटी नहीं है लाइफ, ठीक है, वो सेंस ऑफ स्टेबिलिटी या सिक्योरिटी नहीं है, उसके लिए अगर आप कुछ कर सकते हैं तो करिए, तो भी आपका चंद्रमा जो है वो स्ट्रांग होगा।
हम्म। चलो सौरभ, आपने बहुत अच्छी तरीके से समझा दिए नौ के नौ प्लैनेट्स, पर मेरा एक सवाल जो है वो अभी भी वहीं का वहीं है कि ये जो प्लैनेट्स हैं ये मेरी कुंडली में अच्छे या बुरे क्यों हो जाते हैं और कैसे हो जाते हैं? क्या ये सिर्फ because of my past life karmas?
सिर्फ और सिर्फ past life karma only, there is no other reason.
अच्छा अच्छा।
और दूसरी बात, एक और बात आपको बताता हूँ कि पिछले जन्म के कर्म तो आपको मिल गए। मान लीजिए अब किसी की उम्र जैसे फॉर एग्जांपल आज छत्तीस साल है, तो छत्तीस साल उसने अपनी ज़िंदगी के जी लिए हैं, तो इन छत्तीस साल में भी उसने कुछ ना कुछ कर्म किए हैं, तो उसके हिसाब से जो बचपन में उसको, मान लीजिए आपको शुक्र बचपन में बहुत अच्छा मिला, एग्जॉल्टेड मिला, तो आइडियली तो आपको शुक्र से अच्छे रिजल्ट मिलने चाहिए, बट अगर इस जन्म में आपकी, आपके कर्म जो हैं वो अगर फीमेल के प्रति जो है अच्छे नहीं हैं, तो अगर अभी आपकी कुंडली बनाई जाए वापस से इस टाइम के, तो जो आपके कर्म को मैप करने के लिए बनाई जाएगी कि बचपन में क्या कर्म था और अभी क्या कर्म है, तो शुक्र खराब दिखेगा, क्योंकि इस जन्म में जो आप कर्म कर रहे हैं उसके हिसाब से या तो उन कर्मों को आप ठीक कर रहे हैं या खराब करते जा रहे हैं।
हम्म। ओके। ठीक है।
लेकिन जब आप बचपन में पैदा हुए तब जो आपको कुंडली मिली वो पिछले जन्म के कर्मों के हिसाब से मिली।
आ, अच्छा।
लेकिन इसमें एक इंपॉर्टेंट डिस्टिंक्शन है सर। अगर मान लीजिए कि कोई ऐसा इंसान है जो, देखिए कर्म, अब वो तो पिछले कई जन्मों के कर्म है, तो वो ऐसे नहीं है कि आपने थोड़ी छोटी सी रेमेडी की और वो पूरा कर्म जो है चेंज हो जाएगा, ऐसा नहीं।
हाँ।
जब आपका कर्म जो है वो बहुत लार्ज लोगों को इम्पैक्ट करेगा, जैसे कि अगर आप कहीं के राजा हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, प्रेसिडेंट हैं, जहाँ पे आपके थ्रू बहुत ज़्यादा लोग इन्फ्लुएंस हो रहे हैं, तो आपका कर्म अच्छा और बुरा दोनों होता है, क्योंकि आपके थ्रू एक साथ बहुत सारे लोगों का जो लाइफ है वो चेंज हो रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म,
जैसे मान लीजिए आपका यूट्यूब चैनल है, तो आपको ये मौका है कि आपको सुन करके बहुत सारे लोगों को या तो अच्छा लगेगा या बुरा लगेगा।
अच्छा। अच्छा।
तो जिनको अच्छा लग रहा है तो उनका आपका कहीं ना कहीं कर्म जो है वो बदल रहा है।
हम्म। अच्छा।
और अगर मान लीजिए आप, हम जब
तो ये तो बहुत प्रेशर डाल दिया आपने कि अब ऐसी चीज़ें करो कि लोगों को अच्छी लगे ताकि कर्म ठीक रहे।
नहीं, जब भी आप पब्लिक लाइफ में हैं तो पोजीशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो, क्योंकि आपके शब्दों की वजह से लोगों को अच्छा बुरा बहुत तरीके से लोग फील करते हैं, तो हम
हाँ। बिल्कुल, तभी आई थिंक सेलिब्रिटीज़ को ये सलाह दी जाती है कि भाई आप जो भी बोलो बहुत सोच समझ के बोलो, क्योंकि जो आप बोलोगे उससे बहुत लोगों के ऊपर इफेक्ट पड़ने वाला है।
बहुत सोचो, क्योंकि मैंने कहा ना कि जैसे जैसे आप लाइफ में ऊपर जाएंगे तो आपके शब्दों की वैल्यू जो है वो बहुत ज़्यादा है।
हाँ। जी।
अमिताभ बच्चन आज आकर के बोलते हैं कि tarun sharma का शो मुझे बहुत अच्छा लगता है, आपके सब्सक्राइबर अगले दिन जो है दस लाख हो जाएंगे, क्योंकि उनके शब्द की कीमत है।
हाँ, तो बस हो गया काम। द, उनके शब्द की कीमत है।
मैं जा करके बोलूँ कि मैं
अब जैसे वो है इलॉन मस्क है, ठीक है, वो किसी एक कंपनी का सिर्फ नाम अगर ट्वीट कर दे तो अगले दिन ही उस कंपनी का जो शेयर का रेट है वो हवा में पहुंच जाता है, और बहुत करता भी है वो।
बिल्कुल बिल्कुल, और ऐसा हो चुका है, राइट। तो वो आपके, क्योंकि जैसे जैसे आप लाइफ में ऊपर जाते जाते हैं, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपके शब्दों से लोगों को तकलीफ नहीं होनी चाहिए। जैसे चंद्रमा का जब हम बात कर रहे थे, तो अगर आप किसी को इमोशनली तकलीफ देते हैं तो समझ लीजिए कि सबसे ज़्यादा हमको वापस जो मिलता है भगवान की तरफ से वही मिलता है।
हम्म। अच्छा, तो एक चीज़ और मुझे बताओ आप, क्या हमारी कुंडली में जो बारह हाउसेज होते हैं वो सारे अच्छे ही होते हैं या उसमें भी कुछ खराब और बुरा कुछ टाइप का होता है?
मतलब वो कभी नहीं, मतलब इसको
सो हाँ, ताकि लोगों को पता चल जाए कि भाई अगर नाइन्थ हाउस में कुछ बैठा है तो वो मेरे को थोड़ी सी तकलीफ दे रहा होगा, ऐसा मतलब ऐसा कुछ होता है तो।
बिल्कुल देखिए, अब इसका भी बहुत सिंपल है कि जो ये नाइन प्लैनेट्स है ना, यही कहीं ना कहीं वो बारह घर के कारक बनते हैं या सिग्निफिकेटर बनते हैं।
हम्म। हम्म।
तो पहला घर अगर आपका ख़राब है, आप लाइफ में कोई इनिशिएटिव ही नहीं ले पाते हैं, आपको खुद पे कॉन्फिडेंस नहीं है।
हम्म। वही मैं पूछ रहा हूँ, पहला घर खराब किस वजह से हो सकता है?
इस जन्म में
हाँ, जैसे मेरी कुंडली बनाई, ठीक है, अब कुंडली में बारह घर है, तो ये मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरा ये वाला घर थोड़ा मुझे प्रॉब्लम दे रहा है?
हम्म, मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूँ। अगर आपको बहुत ज़्यादा खाने की आदत है, खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं, तो आपका दूसरा घर खराब है, क्योंकि दूसरा घर जो है वो खाने का घर होता है।
अच्छा।
वहीं पे अगर आप मान लीजिए आपको कंट्रोल है खाने पे, तो आपका ये है कि कहीं ना कहीं आपको दूसरे घर को कंट्रोल करके आपने रखा हुआ है, जिसकी वजह से फिर छठा घर हेल्थ को रिप्रेजेंट करता है, तो आपका हेल्थ भी अच्छा रहेगा।
हम्म। हम्म।
अगर दूसरे घर में आपको काबू है तो आपको फिर पैसा भी कहीं ना कहीं से आएगा। तो अगर आप व्रत करते हैं तो दूसरा घर अच्छा होता है।
हम्म।
अगर आप बस खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं, खाते जा रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं तो वो हेल्थ को असर करेगा, तो उसकी वजह से छठा घर खराब होगा।
अच्छा। अच्छा।
उसकी वजह से फिर अगर छठा घर खराब होगा, वो हेल्थ का भी होता है और साथ ही साथ आपका जो आप रेगुलरली काम कर पाते हैं उसका भी होता है।
हम्म हम्म हम्म।
तो अगर आप सिर्फ खाए जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं जाकर के आप बीमार पड़ेंगे, तो फिर उसमें भी असर पड़ेगा।
तो एक एस्ट्रोलॉजर को कैसे पता चलता है कि इस कुंडली में ये हाउस प्रॉब्लम कर रहा है?
देखिए दो तरीके हैं इसके। मान लीजिए अगर आप मेरे पास आएंगे तो मैं उस टाइम का चार्ट बना सकता हूँ कि ये बंदा मेरे पास क्यों आया होगा, ठीक है, एक तरीका वो है। दूसरा, अगर मान लीजिए मैं आपकी कुंडली भी अगर देखूंगा तो मैं ये समझ सकता हूँ कि ये परेशानी जो है ये यहाँ पे हो सकती है कि ये बंदा इसको इसको तो रिलेशनशिप
हम्म। अच्छा। अच्छा, जो मैं परेशानी बताऊंगा उसके अकॉर्डिंगली फिर देखा जाता है कि कहाँ से प्रॉब्लम आ रही होगी।
नहीं, अगर अच्छा एस्ट्रोलॉजर है तो वो आपको बताना चाहिए कि आपकी लाइफ में क्या प्रॉब्लम है। और अगर मान लीजिए वो ऐसा नहीं कि कोई नहीं बता पा रहा तो अच्छा एस्ट्रोलॉजर नहीं है, <clears throat> बट अगर कोई कुंडली देख करके या आपसे बात करके अगर कोई समझ पा रहा है कि क्या प्रॉब्लम है, तो भी वो एक अच्छा एस्ट्रोलॉजर कहीं ना कहीं समझ जाएगा कि ये इसको क्या तकलीफ है या, या इसको क्या नहीं करना चाहिए।
हम्म हम्म। इसको किस हाउस से प्रॉब्लम आ रहा है।
जैसे आपने पहले घर का पूछा, राइट, कि पहला घर खराब है तो क्या, आपको कॉन्फिडेंस ही नहीं है अपने ऊपर,
अच्छा। हाँ। अच्छा, क्योंकि वो तो मेरा मतलब पूरा बेस ही वो है पहला घर।
यस, या आपका हेल्थ ही खराब है, या ना आप आपको खुद ही लगता है कि मैं थोड़ा मंदबुद्धि हूँ, मुझे चीज़ें समझ में नहीं आती, या मुझे कोई लाइफ में डायरेक्शन ही नहीं है मेरे, कहीं ना कहीं पहला घर जो है गड़बड़ है।
हाँ। हाँ।
नाइन्थ हाउस अगर गड़बड़ है तो जैसे मैंने कहा कि वो जुपिटर का कारक है उसका नाइन्थ हाउस का, तो नाइन्थ हाउस खराब है तो आपको रेमेडीज़ नहीं मिल रही है, आप रिलीजन में टिक नहीं पाते, आपको लगता है कि नहीं मेरा वाला रिलीजन नहीं दूसरे का रिलीजन जो है वो अच्छा है, या फिर मेरा रिलीजन सबसे अच्छा है दूसरे का बुरा।
हम्म। तो मतलब बेसिकली ये कहा जा सकता है कि जो आप कर रहे हो उसके हिसाब से पता चलता है कि आपका ये घर अच्छा है या बुरा चल रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल, जैसे मरकरी का एग्जाम्पल दिया था तो मरकरी जो है फ्रेंड्स को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म। अच्छा।
अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसा इंसान है जिसको रात में तीन बजे आप फ़ोन करके बोल सको कि भाई कि भाई कि भाई दो लाख रुपए की ज़रूरत है दे दे, जब कुछ गड़बड़ हो गया भाई आ जा, या पापा बीमार हो गए तू आ जा, और वो आ जाता है, तो मतलब समझिए आपका मरकरी अच्छा है।
कि भाई आजा, लड़ाई होगी भाई आजा।
एंड दैट ऑल्सो रिप्रेजेंट्स कि आपका तीसरा घर और ग्यारहवां घर भी अच्छा है, तो वो घर भी, क्योंकि आपका सोशल सर्कल जो है वो अच्छा है, और अगर वो नहीं है, या फिर आप भी किसी के लिए कर पा रहे हैं, मतलब आपको भी ये पता है या आपके किसी मित्र को आपके ऊपर ये भरोसा है कि तरुण को बुलाऊंगा तो भाई आ तो जाएगा, ठीक है, तो भी आपका मरकरी अच्छा है।
अच्छा। आपके फ्रेंड्स अच्छे हैं तो। ठीक है। हम्म। अच्छा, कई लोगों की तो कुंडली होती ही नहीं सौरभ, क्योंकि उनका टाइम ही नहीं पता बेचारे कब पैदा हुए हैं, तो फिर उनके लिए क्या किया जाए कि उन, वो कैसे जान सकते हैं अपने बारे में, अपनी जीवन के बारे में?
तो उसके लिए हम बनाते हैं प्रश्न कुंडली।
अच्छा।
तो उसमें क्या है कि आप जिस टाइम में कोई आया आपके पास, उस टाइम में जो है आप उसको उस टाइम का कुंडली बना करके आप उसका आंसर कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो मैं एक एग्जांपल दे सकता हूँ इसका।
अच्छा, बिल्कुल बिल्कुल।
तो मेरे गुरुजी हैं, उनका नाम है दीपांशु गिरी, देहरादून में रहते हैं वो।
हम्म। जी। जी।
तो उनसे दो हज़ार उन्नीस की ये बात है, आई थिंक छब्बीस नवंबर की बात होगी। मैंने उनको फ़ोन किया था कि सर आ, कुछ तो गड़बड़ है, सब गड़बड़ है। तो उनको समझ में आ गया, वो कहते हैं कि तेरी लाइफ में मतलब रिलेशनशिप का प्रॉब्लम है और इसकी वजह से गड़बड़ है, बट तू चिंता मत कर, अट्ठाईस दिन के बाद ना तुझे एक नौकरी मिलेगी, ज़िंदगी बदल जाएगी। तो ना उन्होंने मेरी कुंडली देखी ना कुछ किया, बस उन्होंने जो है प्रश्न कुंडली बनाई।
वो प्रश्न के हिसाब से बना दिया।
तो इसी तरीके से एक और मेरे गुरु जी हैं, उनका नाम है मोहन श्रीनिवासन। उनके घर से मैं एक बार निकल रहा था, आई थिंक अगस्त 2018 की बात है ये, और उन्होंने मुझे बताया कि मैं घर कितने बजे पहुँच पाऊँगा।
हम्म।
तो ये विदाउट एनी जीपीएस है कि गूगल मैप्स नहीं, मतलब, और वो काफ़ी पढ़े लिखे हैं, I am Ahmedabad से पढ़े हैं, खुद का बिजनेस है उनका।
अच्छा, अच्छा।
तो उन्होंने ये बताया, तो प्रश्न कुंडली के थ्रू बताया। तो प्रश्न
अच्छा, मैं आजकल ये बहुत देख रहा हूँ, आई I T, I am जो पढ़े हुए हैं वो एस्ट्रोलॉजी और ये ऑकल्ट साइंस में बहुत आ, मतलब उनको बहुत वो आ रहा है कि मैं इसको भी सीखूं और इसको जानूं।
तो जैसा हम बैक स्टेज जब बात कर रहे थे कि ज़िंदगी में जब दुख आता है तो इंसान एस्ट्रोलॉजी की तरफ जाता है। तो कहीं ना कहीं लाइफ में आप आईआईटी से हो या आईआईएम से हो, दुख तो हर किसी की ज़िंदगी में है, और तो उसके हिसाब से ही लोग जो हैं वो उस तरफ जाते हैं।
<laughs> जी। सौरभ, जैसे हम लोगों ने अभी ऑलमोस्ट सब चीज़ों के बारे में, ग्रहों के बारे में जान लिया, कुंडली क्या होती है वो भी जान लिया, तो जो हमारे जो बारह घर जो होते हैं वो किस किस चीज़ को सिग्निफाई करते हैं और उनको कैसे ठीक कर सकते हैं, वो भी आप मुझे जल्दी से बता दो, क्योंकि हमारा एक घंटे से ऊपर का एपिसोड हो चुका है ऑलरेडी।
बिल्कुल तरुण जी, तो देखिए सबसे पहले जो पहला घर है वो आपकी पूरी ज़िंदगी उसके इर्द गिर्द घूमती है, बिकॉज वो आपको रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, वो आपके हेल्थ को भी रिप्रेजेंट करता है, वो आपके सोचने के तरीकों को रिप्रेजेंट करता है।
हम्म। हम्म।
आप अगर आज ये कह पा रहे हैं कि एक टेबल है, ये लाइट है, तो that is because of the first house, कि आपका परसेप्शन क्या है लाइफ को लेकर के, पॉजिटिव है या नेगेटिव है, वो फर्स्ट हाउस है। तो कहीं अगर मान लीजिए आप बहुत एग्रेसिव हैं लाइफ में या आप बहुत सौम्य हैं, तो वो फर्स्ट हाउस उसको रिप्रेजेंट करता है।
ठीक है।
कॉन्फिडेंस है या नहीं उसके हिसाब से आप समझ सकते हैं अच्छा है या बुरा है। हेल्थ आपका कैसा है रहता है, हेल्थ रह रह के प्रॉब्लम दे रहा है तो कहीं ना कहीं पहला घर में प्रॉब्लम है, कॉन्फिडेंस ही कहीं है तो कहीं ना कहीं पहले घर में प्रॉब्लम है।
हम्म, हम्म।
दूसरे घर की बात करें, दूसरा घर आपकी फैमिली को रिप्रेजेंट करता है और वो पैसे को भी रिप्रेजेंट करता है, ठीक है।
ओके। ओके।
आप जो खाना खाते हैं उसको भी दूसरा घर रिप्रेजेंट करता है, आप सच बोलते हैं या झूठ बोलते हैं उसको भी दूसरा घर रिप्रेजेंट करता है। तो इससे जो भी है समझ सकते हैं, अगर आप, आप पैसा सेव कर पा रहे हैं तो दूसरा घर अच्छा है। लेकिन एक बात याद रखिए, हर हाउस का ना एक लिविंग सिग्निफिकेशन होगा, एक नॉन लिविंग सिग्निफिकेशन होगा। बहुत ज़्यादा पैसा अगर कमाना है दूसरे घर का रिजल्ट, तो फैमिली से दूर जाना पड़ेगा, दूसरे घर का रिजल्ट।
अच्छा।
तो जो लिविंग सिग्निफिकेशन को बुरा करेगा और नॉन लिविंग को अच्छा करेगा।
ओके।
तीसरा घर जो है वो आपके छोटे भाई का है। तीसरा घर उसका भी है कि आप जो लाइफ में नए इनिशिएटिव ले पाते हैं उसका भी घर तीसरा है।
ओके।
आप रिस्क ले पाते हैं या नहीं, मतलब आपको डर नहीं है कि आज अच्छा आज बिजनेस एक्सपैंड करना है तो एक नया ऑफिस खोल लूँगा, ये पॉडकास्ट शुरू किया, नया इनिशिएटिव है, तो वो थर्ड हाउस है।
हम्म।
थर्ड हाउस कम्युनिकेशन को भी रिप्रेजेंट करता है, पॉडकास्ट भी थर्ड, थर्ड हाउस से रिलेटेड है।
तो उस चीज़ के लिए अपना जो है वो थर्ड, अगर आप रिस्क ले ही नहीं पा रहे हैं, इनिशिएटिव ले ही नहीं पा रहे हैं, बैठे हैं, टेंशन नहीं है लेना है लाइफ में, तो थर्ड हाउस कहीं ना कहीं गड़बड़ है, ठीक है। इसका एग्जाम्पल अगर आपको समझना है तो थर्ड हाउस जो है वो आप इस चीज़ को भी रिप्रेजेंट करता है कि आपके लिए सपोर्ट में कोई खड़ा है या नहीं खड़ा है, तो वो छोटे भाई को रिप्रेजेंट करता है।
ओके।
भगवान राम गए, लक्ष्मण जी को जाने की ज़रूरत नहीं थी, बट बड़ा भाई जा रहा, भाई मैं भी जाऊँगा, तो that is third house.
हम्म।
Third house अगर अच्छा है तो कोई ना कोई तो है, छोटा भाई हो सकता है, कोई दोस्त हो सकता है, कोई ना कोई खड़ा है, ठीक है।
दोस्त हो सकता है।
चौथा घर जो है वो पीस ऑफ माइंड को रिप्रेजेंट करता है।
अच्छा।
पीस ऑफ माइंड आपको, हाँ मतलब, और वो ज़्यादा जगह मिलता नहीं है लाइफ में, या तो मदर के साथ मिला, उनकी गोद में मिला, उनके पेट में मिला, दूसरा नॉलेज को प्राप्त करने में मिलेगा, इसलिए जुपिटर चौथा घर में अच्छा होता है, ठीक है।
और संतुष्टि है। अच्छा।
या तीसरा कहाँ मिलेगा, मरने के बाद,
वो तो फिर ज़्यादा शांति मिल गई।
हाँ इसलिए मतलब ओम शांति हम बोलते भी हैं वहाँ पे। तो पांचवा घर जो है वो आपका फ्यूचर है, आपके होप्स को रिप्रेजेंट करता है, एस्पिरेशंस को रिप्रेजेंट करता है कि भविष्य में भाई क्या चाहिए।
ओके।
और पिछले जन्म के जो पुण्य है, पूरा कुंडली जो है पिछले जन्म का ही खेल है, बट पिछले जन्म के जो पुण्य लेकर के आए हैं आपके खुद के पुण्य, वो पांचवा घर है।
हम्म। हम्म। ओके।
तो इसीलिए उसके हिसाब से डिटरमाइन होता है कि आपको बच्चा लाइफ में होगा या नहीं, और वही आपका डिटरमाइन करता है कि आपको होप क्या है आपको लाइफ में, do you look forward to life और not, ठीक है, that is fifth house.
okay.
Sixth house जो है वो कर्ज को रिप्रेजेंट करता है, दुश्मन को रिप्रेजेंट करता है, हेल्थ को रिप्रेजेंट करता है, और इस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है कि आप लाइफ में कुछ भी काम जो है वो रेगुलरली कर सकते हैं या नहीं कर सकते।
हम्म।
मोनोटोनस काम, घर साफ करना, अपना ड्यूटी पे जाना, निभाना, आप, आप बिजनेस भी है तो भी आपका ऐसा कुछ काम है जो कि आप ही करना है, आप उसके लिए नौकर नहीं रख सकते हैं, वो सिक्स्थ हाउस है।
हम्म।
हेल्थ में अगर आपको रह रह के कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रहा है तो छठा घर जो है उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ है। लेकिन वो सर्दी खांसी हो रही है तो उसकी बात कर रहा हूँ। लोन अगर इजीली मिल जा रहा है, छठा घर अच्छा है। लोन इजीली चुका पा रहे हैं, छठा घर अच्छा है।
अच्छा।
लोन लिया और चुका ही नहीं पा रहे हैं, या लोन चाहिए मिल ही नहीं रहा है, तो छठा घर गड़बड़ है। दुश्मन बहुत खतरनाक मिल गया, ठीक है, लेकिन अगर लगन फर्स्ट हाउस मजबूत था तो जितना बड़ा आपका दुश्मन उतना ही बड़ा आप। अब मोदी जी मुझसे और आपसे दुश्मनी नहीं करेंगे, है ना।
हम्म।
मोदी जी शायद हाँ राहुल गांधी से या फिर शरद पवार से, इनसे दुश्मनी करेंगे, मुझसे आपसे उनको कोई मतलब नहीं।
और अपने लेवल के।
तो पहला घर भी मजबूत है, छठा घर भी मजबूत है। टीकेगा कौन? जिसका कि ज़्यादा छठा घर ज़्यादा मजबूत होगा।
हम्म हम्म।
सातवां घर जो है वाइफ को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है, रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करता है। तो रिलेशनशिप अगर आपका अच्छा है तो सातवां घर जो है वो अच्छा है। रिलेशनशिप अच्छा नहीं है, पार्टनर के आने से कुछ ना कुछ गड़बड़ हुआ तो गड़बड़, या पार्टनर नहीं है बिजनेस है तो भी आपका जो है रिलेशनशिप अच्छा है।
तो सातवें घर में कुछ गड़बड़ है। ये हर टाइप के रिलेशनशिप को वो करता है।
नहीं, जो भी हमारा कोई कोई भी इंटरेक्शन सामने वाली पार्टी के साथ जो है, दैट इज़ सेवेंथ हाउस, ठीक है।
हम्म।
तो अगर वाइफ है तो अच्छा है, हस्बैंड है तो अच्छा है सेवेंथ हाउस, बट वो आने के बाद लाइफ में बहुत परेशानी होगी तो कुछ ना कुछ गड़बड़ था। तो एट्थ हाउस जो है वो अकल्ट को रिप्रेजेंट करता है। अकल्ट यानी कि जो हम एस्ट्रोलॉजी की बात करें, तंत्र शास्त्र हो गया, मंत्र शास्त्र हो गया, या लाइफ में सडन इवेंट्स को रिप्रेजेंट करता है, और वो आपके लॉन्जिविटी को भी रिप्रेजेंट करता है।
जो एस्ट्रोलॉजी।
आठवां घर अगर अच्छा है तो आपकी लंबी उम्र होगी। अब वो जरूरी नहीं कि वो अच्छा हो या बुरा हो, बट लंबी उम्र जो है वो आपको आठवां घर देता है।
अच्छा।
और साथ ही साथ अगर आपको एस्ट्रोलॉजी में इंटरेस्ट है, अकल्ट में इंटरेस्ट है, तो आठवां घर है।
अच्छा।
दूसरा घर खाने का था, आठवां घर शरीर से जो हम चीज़ों का त्याग करते हैं वो आठवां घर है।
ओके।
तो वो ट्रांसफॉर्मेशन का भी घर है कि लाइफ में जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है ना उसको ज़िंदगी से निकाल दो।
चाहे वो कुछ भी हो। नहीं तो अगर मान लीजिए कॉन्स्टिपेशन को किसी को हो तो वो आगे जाके बीमारी ही देगी। तो इसी से दान का इंपॉर्टेंस आता है। बारहवें घर के बारे में जब बात करेंगे तो करेंगे। नाइन्थ हाउस जुपिटर का हाउस है वो। टिपिकली जैसे मैंने कहा बिलीफ सिस्टम, मोरल वैल्यूज़ कैसा है, कौन से रिलीजन में आपको विश्वास है, अपना जो भी रिलीजन है उसमें आपकी लंबी आस्था है या नहीं है, आप धर्म के लिए कुछ कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तो वो सब चीज़ नाइन्थ हाउस का है। फादर का भी हाउस है वो। तो अगर इन सब में आपका अच्छा रुचि है तो नाइन्थ हाउस अच्छा है। होपलेस हैं आप, मतलब आपको ना बहुत तुरंत ही कुछ होता है और आपको लगता है कि सब गड़बड़ हो गया, तो नाइन्थ हाउस गड़बड़ है।
खत्म हो गया। अच्छा।
दसवां घर जो है करियर का घर है। छठा घर करियर में जो रेगुलरली आप काम करते हैं वो छठा घर था। दसवां घर करियर का घर है कि आप अल्टीमेटली कर क्या रहे हैं, आपके कर्म क्या है, है ना, आप करियर में ऊपर जाएंगे या नहीं जाएंगे, आपको फेम मिलेगा या नहीं मिलेगी, कीर्ति मिलेगी या नहीं मिलेगी, वो सब दसवां घर रिप्रेजेंट करता है।
हम्म।
तो किसी का भी अगर मान लीजिए करियर अच्छा है तो दसवां घर जो है उसका अच्छा है।
ठीक है। अच्छा।
करियर में सेट नहीं हो पा रहा है तो दसवां घर बुरा है। शनिदेव का कोई भी कनेक्शन दसवें घर से मिलेगा तो करियर में रह रह के चीज़ें मिलेगी, मतलब थोड़ा मिलेगा उसके बाद थोड़ा मिलेगा, उसके बाद थोड़ा वैसा होगा।
Okay okay okay
ग्यारहवां घर इच्छा पूर्ति का घर है। तो अगर आप जो भी डिज़ायर्स आपके हैं वो अगर पूरे होते जा रहे हैं तो ग्यारहवां घर जो अच्छा है।
ओके.
लेकिन अगर जेलेसी की भावना है आपके अंदर कि आज ये मिला, कल को कुछ और चाहिए, फिर परसों कुछ और चाहिए, परसों कुछ और चाहिए, तो ग्यारहवां घर जो है वो भी आपको बीमारी की तरफ भी लेके जा सकता है, या फिर Life में कभी आपको चैन ही नहीं देगा।
Okay.
तो इच्छा पूर्ति जो है अगर उसमें कोई सीमा नहीं है तो ग्यारह ग्यारहवां घर जो है गड़बड़ है। लेकिन इच्छा अगर पूरी होती जा रही है तो ग्यारहवां घर जो है अच्छा है।
गड़बड़ है। ठीक है।
अब ये जो बारहवां घर होता है वो रिप्रेजेंट करता है आपके कि हॉस्पिटलाइजेशन को, आइसोलेशन को, ठीक है, या दान को, उन सब चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है, या स्पिरिचुअलिटी को रिप्रेजेंट करता है।
अच्छा अच्छा। ओके। अच्छा। अच्छा।
तो अगर इन सब चीज़ों में आपकी रुचि है कि अकेलापन आपको पसंद है, मी टाइम जिसको बोलते हैं, या आप दान करने में आप विश्वास रखते हैं, तो बारहवां घर, या आपके खर्च का भी घर है।
हम्म। अच्छा।
और दूसरे घर से ये जो बारहवां घर होता है ये ग्यारह पोजीशन में आता है, मतलब दूसरे से काउंटिंग शुरू करेंगे तो बारहवें घर जो है वो ग्यारह नंबर पे आता है।
हम्म।
और ग्यारह नंबर जैसे मैंने कहा था कि वो मल्टीप्लिकेशन यानी आपकी इच्छा पूर्ति का घर था वो।
ओके।
तो जितना आप दान करते हैं आपका इनकम उतना ही ज़्यादा बढ़ता है। तो आप जब तक दान करते,
तो मतलब दान करते रहो, आपका लाइफ सेट रहेगा।
क्योंकि हमको ये नहीं पता ना कि उस दान से कितने लोगों का लाइफ इंपैक्ट हुआ, ये हम मेजर नहीं कर सकते कभी।
हम्म।
तो दान करना बहुत ज़रूरी है। और क्योंकि लोगों को डर लगता है कि यार पैसा दूँ क्या दूँ, तो आप कुछ नहीं तो खाने का दान कर सकते हैं, कपड़े का दान। क्योंकि मैंने क्या कहा, आठवां घर वो रिप्रेजेंट कर रहा था कि जो चीज़ ज़रूरत नहीं है तुमको वो निकाल दो अपनी ज़िंदगी से।
हम्म।
इसलिए शनिदेव जो है छठे, आठवें और बारहवें के कारक होते हैं।
ठीक है।
तो इस तरीके से हम बारह घर, मतलब क्योंकि समय हमारे पास उतना ही है तो हम इतना बात कर सकते
बहुत कम समय हमारे पास बचा है और हमारे पास टॉपिक्स इतने ज़्यादा है, लेकिन मुझे मज़ा बहुत आया। I think और लोगों जो लोग देखेंगे, बहुत सिंप्लीफाइड तरीके से आपने बता दिया कौन सा प्लानट आपको क्या बताता है और आप उस वो प्लानट आपके कौन से घर में होगा। I think अब लोग को रिलेट कर पाएंगे कि जो हमने एंड में बताया कि इस घर में ये ये होता है और हमने प्लैनेट्स की भी वो बता दी इफेक्ट्स कि वो क्या क्या इफेक्ट डालते हैं। तो I think लोग अब सिंप्लीफाई तरीके से समझ पाएंगे अगर किसी के सामने कुंडली खुल जाएगा, और एटलीस्ट अगर आप किसी एस्ट्रोलॉजर के पास जाते हो तो आपको थोड़ा कम बेवकूफ़ बना पाएगा कि यार <laughs> क्योंकि वो भी वो भी आपका ही कर्म है, लेकिन एटलीस्ट
हैं। बेवकूफ़ तो मतलब वो भी आपका ही कर्म है।
मैं कैसे बताऊँ, मैं उसको एक मेरे पास अच्छा सा शब्द मुझे नहीं मिल रहा है कि एटलीस्ट आपका थोड़ा सा कम नुकसान होगा अगर आपको पता है इस बारे में कि इन इन चीज़ों का ये ये होता है।
मैं तो कहूँ किताब उठाइए खुद से सीख लीजिए।
बिल्कुल, ये तो बेस्ट ही है। और आजकल मुझे लगता है कि एस्ट्रोलॉजी ना लोगों को सीखने में बहुत मज़ा भी आ रहा है और बहुत लोग सीखना चाहते भी हैं, उनको चाहिए कि मुझे पता चले मेरा। मैंने तो कई जगह ये भी सुना है कि लोग आजकल हर चीज़ एस्ट्रोलॉजी पहले दे, जैसे पहले मुहूर्त निकाला जाता था, आजकल बहुत अमीर लोग भी और बहुत क्या कहते हैं ये जो स्टॉक एक्सचेंज में भी मुहूर्त देख के अपना स्टॉक खरीदते हैं और बेचते हैं।
पुराने ज़माने में भी तो ये राजाओं के लिए था क्योंकि यहाँ पुरोहित होते थे, वो बताते थे कि इस बार।
जी। जी। पर सबसे बड़ी बात थी ना, पुराने ज़माने में सिर्फ वो राजाओं के तक ही सीमित था।
यस।
ये जो एस्ट्रोलॉजी की जो साइंस है, पुराने ज़माने में सिर्फ राजा ही यूज़ कर पाते थे, आम जनता को इतना नहीं मिल पाता था। इसीलिए आई थिंक मुझे लगता है राजा उस टाइम पे ज़्यादा सक्सेसफुल और उनके पास ज़्यादा पैसा होता था, क्योंकि वो सब कुछ एक ग्रह दशा और वो सब कुछ देख के करते थे।
अभी तो के मतलब मास में है, पब्लिक में ये नॉलेज अवेलेबल है, आप यूट्यूब से भी कई जगह से सीख सकते हैं।
हाँ। ठीक है। अच्छा सौरभ, अगर आपसे किसी को कांटेक्ट करना हो?
सर मैं कंसल्टेशन नहीं करता।
अच्छा, आप कंसल्टेशन नहीं करते हैं?
नहीं, क्योंकि अगर कोई बहुत दुख परेशानी में है वो कहीं ना कहीं से मुझे ढूंढ लेते हैं, तो अगर मैं कुछ कर पाता हूँ तो मैं कर देता हूँ उनके लिए।
हाँ। अच्छा।
या फिर जो आसपास के कुछ लोग हैं जिनके लिए कंसल्टेशन मैं करता हूँ, मतलब जैसे जो फ्रेंड्स हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, ऑफिस में कुछ लोग हैं, या जो पहले से जुड़े हुए हैं।
अच्छा। अच्छा, और किसी को आपसे सीखना हो तो?
सिखाने वाला कोर्स अगर मैंने शुरू की तो मैं मतलब वो जो मेरा यूट्यूब चैनल है वहाँ पे उसके बारे में इन्फॉर्मेशन मैं डालूँ।
अच्छा। अच्छा, तो आप कंसल्टेशन करते ही नहीं हैं?
नहीं सो उसका दो कारण है। मतलब पहला कारण ये है कि जो ऑफिस है उसमें काफ़ी टाइम जाता है मेरा, और वहाँ भगवान की दया से भी सब ठीक ठाक चल रहा है, तो वैसा चलता रहे, तो उस वजह से टाइम नहीं मिल पाता सर।
अच्छा। अच्छा। तो फिर ये तो आप अपना नॉलेज को अपने पास रख रहे हो, लेकिन किसी और का भला करने का वो नहीं है।
नहीं, भगवान जितना, वही मैंने कहा ना,
अच्छा, जितना आप, आप करते हो, जितना आपसे हो सकता है
जितना मुझसे हो सकता है। मतलब मैं किसी का एक्सपेक्टेशन ऐसा क्यों सेट करूँ कि मतलब मैं उसको दूंगा।
कि मैं फ़ोन करूँ और वो मेरे को कंसल्टेशन मिल जाए उससे।
हाँ, मतलब मैं, मतलब ऐसा नहीं है कि जो करते हैं उनको करना चाहिए, मुझे भी अगर मैं करूँगा तो फिर मैं सबके लिए करूँगा।
अच्छा। सौरभ, आपके साथ बात करके मज़ा बहुत आया और आपने जो आखिरी में मुझे बात बताई है कि आप कंसल्टेशन नहीं करते, सिर्फ आप नॉलेज देने के लिए आज इस पॉडकास्ट पे आए हैं, ये मुझे नहीं पता था पर्सनली कि आप कंसल्टेशन नहीं देते हैं किसी को।
कंसल्टेशन नहीं देता।
तो ये बहुत अच्छा लगा मुझे आपसे बात करके और seriously gem of a person you are, और होपफुली कि इस नॉलेज से आप लोगों को बहुत फ़ायदा हो पाएगा भाई। और बता दिया हमने कुंडली कैसे देखते हैं, कुंडली कैसे बनती है, प्लैनेट्स क्या होते हैं, उनके इफ़ेक्ट्स क्या होते हैं। तो बेवकूफ़ मत बनना, आपसे संभल के जाना। एस्ट्रोलॉजर के पास भी जाओ तो आपके पास ज्ञान है कि आपको क्या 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 कैसे कैसे देखना है। और बाकी ऐसी चीज़ों को जानने के लिए देखते रहो TARUN SHARMA SHOW. और होपफुली आपको मज़ा आया होगा, और मज़ा आया होगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, Like करना मत भूलना और Share करना मत भूलना, क्योंकि ये जो नॉलेज है ना, जब आप Share करते हो तो बहुत जल्दी जल्दी फैलती है। तो Share करना मत भूलना, और तब तक के लिए देखते रहो और stay safe, stay safe, stay healthy.